तो नितिन सर, हिरेन सर, हम लोग पिछले सात दिन से इंडक्शन प्रोग्राम के अंतर्गत यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ की बात कर रहे हैं और मैंने कोशिश की है इस बात को समझाने की। मेरी आवाज़ ठीक आ रही है सभी को? ओके। तो मैंने कोशिश ये की है कि जिसको अपन वैल्यू सिस्टम कहते हैं इसको समझा जा सके और जिसको हम लोग जीना कहते हैं, क्योंकि वैल्यूज़ का संबंध जो है जीने के साथ ही होता है। और जैसा मैंने आपको बताया था कि मानव का जीना पाँच स्थितियों में होता है। एक व्यक्तिगत स्तर पर होता है, दूसरा परिवार के स्तर पर होता है, तीसरा समाज के स्तर पर होता है, चौथा राष्ट्र के स्तर पर होता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होता है। यदि इन पाँचों स्तर पर मानव के जीने में हारमोनी होती है, हारमोनियस रिलेशनशिप होते हैं, एक दूसरे के साथ संबंध को पहचानते हैं और संबंध का मूल्यों के साथ निर्वाह करते हैं, उस स्थिति में मानव जाति सुखपूर्वक जीती है। और यदि इसमें डिसहारमोनी होती है, कॉन्फ्लिक्ट होता है, एक दूसरे के प्रति विरोध होता है, तो मानव को दुख के साथ जीना पड़ता है। तो मानव के अंदर कल्पनाशीलता और कर्म स्वतंत्रता होने के कारण से वो सही भी कर सकता है और गलत भी कर सकता है। और यदि एक एक व्यक्ति से पूछते हैं तो ये उत्तर आता है कि हर व्यक्ति सही ही करना चाहता है, गलत कोई करना नहीं चाहता है। और यदि कोई गलत करता है तो इसका मतलब है कि वो परिस्थितियों के दबाव में है, एक बात। और दूसरा कारण ये होता है कि उसको ज्ञान नहीं, अज्ञान है उसके अंदर। तो प्रश्न है कि किस बात का अज्ञान होता है, मानव के अंदर अज्ञान किस बात का होता है? तो इसको अध्ययन करने पे पता लगता है कि यदि मानव को नियमों का ज्ञान नहीं होता है, न्याय का ज्ञान नहीं होता है, व्यवस्था का ज्ञान नहीं होता है और सत्य का ज्ञान नहीं होता है, तब वो अज्ञान में रहता है और अज्ञानपूर्वक जीने से उसमें स्वयं में विश्वास नहीं होता है और गलती होने की संभावनाएँ बनी रहती है। और जब मानव गलती करता है तो वो स्वयं भी दुखी होता है, उसका परिवार दुखी होता है, समाज दुखी होता है और पूरी मानव जाति भी दुखी होती है। जितनी बड़ी गलती करता है उतना ज़्यादा दुख जो है समाज में व्याप्त होता है। मैंने आपको इसके उदाहरण देते हुए ये समझाया था, जैसे यदि हम प्रकृति में नियम विरुद्ध उत्पादन करते हैं, चाहे हम एग्रीकल्चर का उत्पादन करते हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का उत्पादन करते हैं या इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन करते हैं, यदि प्राकृतिक नियमों में हस्तक्षेप करके, प्राकृतिक वातावरण को डिस्टर्ब करके, प्राकृतिक क्रियाकलाप के विपरीत में जाके यदि हम उत्पादन प्रणालियों को मानव परंपरा में स्थापित करते हैं तो उसका प्रभाव पूरी मानव जाति के ऊपर होता है, जिसको हम लोग देख रहे हैं। हम लोग ऐसा देख रहे हैं कि जैसे खाद्यान्न और सब्जियाँ, फल, दूध आदि का जो उत्पादन है, उसमें हमने प्राकृतिक नियमों की उपेक्षा करके ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए अत्यधिक मात्रा में फर्टिलाइज़र का और वो भी रासायनिक खादों का उपयोग किया और कीटनाशकों का उपयोग किया। इस बात की परवाह किए बिना कि ये कीटनाशक खाद्यान्न में, वनस्पतियों में, वेजिटेबल्स में एब्जॉर्ब होके मानव शरीर में पहुंचेंगे और मानव शरीर को रोगी करेंगे। और हम लोग देख रहे हैं कि जो नियम विरुद्ध हमने कृषि का उत्पादन किया, उसके कारण से बहुत प्रकार के रोग जो हैं वो बढ़ रहे हैं। क्योंकि कीटनाशक की मात्रा यदि ज़्यादा होती है तो उसके कारण से लीवर, किडनी, पेंक्रियास ये ये तो डैमेज होते ही हैं और कई बार ब्लड कैंसर भी होता है और कैंसर भी होता है, क्योंकि जो सेल होती है वो नेचुरल एनवायरनमेंट में ग्रोथ करती है और जो पेस्टिसाइड है या कीटनाशक है उसको डालने से कैंसरस ग्रोथ होने लगती है सेल्स की और उसके कारण से कैंसर की, कैंसर का रोग जो है वो बढ़ता जा रहा है। जैसे हम लोग देख रहे हैं कि हरियाणा और पंजाब में कैंसर का रोग जो है बहुत बड़ी मात्रा में कैंसर वहाँ फैला हुआ है। उसका कारण है कि जो कीटनाशक का उपयोग करते हैं वो कीटनाशक जो है किसानों को या खेतीहर मजदूरों को श्वास के माध्यम से या खाने खाने पीने के माध्यम से उनके शरीर में चला जाता है और फिर वो कैंसर को जन्म देता है। तो इसलिए क्योंकि आप सब विद्यार्थी हैं और आपको इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में काम करना है, तो इसलिए एप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी, ऐसी टेक्नोलॉजी को हमको विकसित करना चाहिए, ऐसी इंजीनियरिंग को हमको बनाना चाहिए जिस इंजीनियरिंग के कारण से उत्पादन तो हो लेकिन वो प्रकृति के नियमों के विपरीत ना हो। अभी हम लोग ऐसा सुनते हैं इस राष्ट्रीय स्तर पे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ के स्तर पर कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं। और मुझे लगता है कि अभी समय आ गया है कि सस्टेनेबिलिटी की बात नहीं है, सर्वाइवल की बात है। यदि मानव अपनी उत्पादन प्रणालियों को ठीक नहीं करता है तो मानव इस पृथ्वी पे नहीं रह पाएगा। तो इसलिए सस्टेनेबिलिटी से काम नहीं चलेगा। सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है कि एनवायरनमेंट एक निश्चित सीमा तक जो नियम विरुद्ध उत्पादन प्रणालियों के परिणाम हैं उसको झेल पाता है और उसके बाद झेल नहीं पाता है। लेकिन अभी पूरी दुनिया का अध्ययन करने पे ऐसा पता लग रहा है कि हमने सस्टेनेबिलिटी को की जो लाइन है उसको तो कब का क्रॉस कर दिया है और हमने वायुमंडल को ख़राब कर दिया है, पानी को ख़राब कर दिया है, ग्राउंड वाटर को ख़राब कर दिया है, मट्टी की फर्टिलिटी को ख़राब कर दिया है। हमने अपने बीजों को, जिन बीजों के माध्यम से हम उत्पादन करते हैं उसको, उसमें भी जहर डाल दिया है और एक बहुत बड़ी समस्या हमने मानव जाति के सम्मुख पैदा कर दी है। और इस समस्या को लेके पूरी साइंटिफिक एकेडमिक कम्युनिटी चिंतित है और इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ का प्रोग्राम जो है डाल के एक अवेयरनेस पैदा करने का प्रयास किया है। इनिशियली आज से 10 साल पहले जब इस प्रस्ताव को लाया गया था तो शिक्षा संस्थाएं जो है इस पे आर्ग्यूमेंट करते थे कि भाई हम इंजीनियरिंग पढ़ाएंगे, हमको वैल्यूज़ के क्या ज़रूरत है। लेकिन उस समय सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसा डिसीजन दिया और उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से एनवायरनमेंट का लॉस हो रहा है, इकोलॉजी का लॉस हो रहा है और जिससे ह्यूमन लाइफ को जो है खतरा पैदा हो रहा है, और इसलिए अवेयरनेस जो है वो पैदा करना ज़रूरी है। और इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया और उसमें कहा कि एनवायरनमेंट स्टडीज़ को जो है कंपलसरी प्रोग्राम के रूप में जो है शामिल करना चाहिए। और इस प्रकार से एनवायरनमेंट स्टडीज़ जो है वो हायर एजुकेशन से प्राइमरी स्कूल तक जो है कंपलसरी प्रोग्राम के रूप में आई। इसी प्रकार से क्योंकि इसका संबंध जिसको हम वैल्यू सिस्टम कहते हैं, भाई नियम विरुद्ध उत्पादन आदमी क्यों कर रहा है, तो उसके मूल में लोभ है और लोभ के मूल में संग्रह की भावना है। संग्रह का मतलब होता है कि हम अपनी आवश्यकता की वस्तु को आवश्यकता से अधिक संग्रह करते जाते हैं और इस उम्मीद में संग्रह करते हैं कि हम संग्रह करके सुखी हो जाएंगे। और संग्रह का कोई तृप्ति बिंदु होता नहीं, या ऊपर की लाइन नहीं खींच पाते हैं कि 10 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 10 करोड़, 100 करोड़ में कहीं पे जाके संग्रह जो है पूरा हो जाए।
और इसीलिए संग्रह का तृप्ति बिंदु नहीं होने के कारण से मानव में आर्थिक रूप से असंतुलन हो गया, जिसको हम लोग गरीबी और अमीरी के असंतुलन के रूप में देखते हैं। और यही गरीबी अमीरी का जो असंतुलन है, यह कई प्रकार की सामाजिक समस्याओं को जन्म देता है, जिसमें से अपराध एक है, भ्रष्टाचार दूसरा है, आतंकवाद तीसरा है। तो ये सामाजिक समस्याओं के मूल में भी कहीं ना कहीं प्राकृतिक नियमों की उपेक्षा का सिद्धांत जो है प्रवृत्ति काम करती है। और मैंने आपको बताया कि ये संग्रह को अधिक लाभ कमाने के दृष्टिकोण से इसको किया जाता है और लाभ जो है लोभ से युक्त होता है, और जब आदमी लोभ से युक्त होता है तो उसमें शोषण करने की प्रवृत्ति आती है, और जब वो शोषण करता है तो बिना अपराध के शोषण नहीं होता, तो फिर वो अपराध करने लगता है। अपराध का मतलब होता है वो प्राकृतिक नियमों के साथ, सामाजिक नियमों के साथ, राष्ट्रीय नियमों के साथ, विधि विधान संविधान के साथ समझौता करता है और इसके विपरीत उत्पादन प्रणालियों को करता है, जिसके कारण से मानव जाति में और प्रकृति में असंतुलन के रूप में समस्याएं पैदा होती। जब कोई अपराध करता है तो जो अपराध नहीं करते हैं उनके अंदर अपराधियों के प्रति विरोध बनता है। फिर अपराधी जो है अपराध का प्रतिकार करते हैं, तो अपराध करना और फिर अपराध के प्रतिकार यानी उसका विरोध करने के रूप में सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट होता है। इसी प्रकार से जब विरोध जो है हिंसा में बदल जाता है तो हिंसा प्रतिहिंसा के रूप में समाज में हिंसा स्थापित हो जाती है। उसके मूल में भी कहीं ना कहीं लोभ की, संग्रह की प्रवृत्तियाँ जो हैं काम करती हैं। तो यदि हम लोभ से, संग्रह की प्रवृत्तियों से मुक्त नहीं होते हैं तो समाज को हम हिंसा से, अपराध से, आतंकवाद से, गरीबी जैसे अभिशाप से, भुखमरी से हम इससे मुक्त नहीं कर पाएंगे। और नहीं मुक्त कर पाएंगे ऐसा सोचना जो है संवेदन शून्यता का भी प्रमाण है। जैसे जो लोग उत्पादन करते हैं और वो कहते हैं हमको तो केवल पैसे कमाने से मतलब है और मेरे सक्सेस का मतलब ही होता है कि मैं पैसा कमा पा रहा हूँ कि नहीं कमा पा रहा हूँ। तो अपने सक्सेस सक्सेस के चक्कर में वो समाज और प्रकृति के में जो व्यवस्था है उसको क्षति पहुँचाते, नुकसान पहुँचाते और उसके कारण से आज ऐसी स्थिति पैदा हो गई है कि लगभग हर स्तर पे डिसऑर्डर जो है हमको देखने को मिलता है और इसके अवेयरनेस की आवश्यकता है, क्योंकि हमारी जनरेशन तो एक प्रकार से आयु का मैक्सिमम हिस्सा पार कर चुकी है, लेकिन आप लोगों के सामने एक लंबी आयु है। आप लोग मेरे ख्याल से 18 से 21 साल के बीच की आयु में होंगे।
और अभी आपको 50-60 साल जीना है, तो 50-60 साल तक जो है यदि हम प्रोजेक्शन करके देखते हैं, यदि इसी विधि से हम जीते रहे तो इस पृथ्वी का क्या हाल होगा। तो ये हमारी कल्पना में नहीं आ रहा है, वैज्ञानिकों की कल्पना में नहीं आ रहा है। जो लोग नोबल लॉरिएट हैं, जो इस पे काफ़ी रिसर्च भी करते रहते हैं एनवायरनमेंट स्टडीज़ पे, एनवायरनमेंट पे, एनवायरनमेंट का जो डिग्रेडेशन हो रहा है या जो ए, बाकी जो प्रकार के डिग्रेडेशन हो रहे हैं, यदि उसको स्टडी करने वाले लोग इस बात से आशंकित हैं कि यदि इसी तरीके से मानव चलता रहा प्राकृतिक नियमों की उपेक्षा करके, तो शायद मानव का सर्वाइवल इस पृथ्वी पर नहीं होगा। और इसीलिए मैंने कहा कि केवल सस्टेनेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने की बजाय हमको अब सर्वाइवल के पॉइंट ऑफ व्यू से विचार करना पड़ेगा, क्या मानव इस धरती पे सर्वाइव करना चाहता है या नहीं करना चाहता। और यदि करना चाहता है तो विकल्पहीनता है हमारे पास, प्राकृतिक नियमों के साथ चलने की विकल्पहीनता है। एक समय विज्ञान ऐसा मानता था कि वो प्रकृति पे नियंत्रण कर लेगा, धीरे धीरे उसको रियलाइज़ हुआ कि प्रकृति पे नियंत्रण नहीं किया जा सकता है, प्राकृतिक नियमों के साथ जिया जा सकता है। इस बात को समझने लगे हैं और इसीलिए प्राकृतिक संतुलन का सिद्धांत जो है वो वैश्विक रूप में स्वीकृत हो गया है और एकेडमिक्स के माध्यम से पूरी दुनिया में प्राकृतिक संतुलन संबंधी मुद्दों को अध्यापन के माध्यम से उसका लोक व्यापीकरण किया जा रहा है ताकि मानव प्राकृतिक नियमों के साथ संतुलन पूर्वक जीने को सीख सके। एक मुद्दा है, यदि हम मूल्य चेतना की बात करते हैं या यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ की बात करते हैं तो हमको इस मुद्दे को बहुत गंभीरता से विचार करने की ज़रूरत है। दूसरा मुद्दा है, एक समय ऐसा था कि मानव अन्याय के साथ भी जीता था, फिर भी जी लेता था। जैसे मानव मानव संबंध में न्याय की बात है, यदि मानव विश्वास, सम्मान, प्रेम, स्नेह, ममता, वात्सल्य, कृतज्ञता, गौरव, श्रद्धा, प्रेम के साथ नहीं जीता है, यदि इन मूल्यों के साथ नहीं जीता है तो मानव में अन्याय होता है। अन्याय होता है तो क्या होता है? परस्परता में विश्वास होता है। एक व्यक्ति का अपने परिवार के ही सदस्यों के साथ विश्वास नहीं होता। माता पिता बच्चों पे विश्वास नहीं करते हैं, बच्चे माता पिता पे विश्वास नहीं करते, भाई बहन आपस में विश्वास नहीं करते, पति पत्नी आपस में विश्वास नहीं करते। और जब विश्वास टूटता है तो बहुत प्रकार की सामाजिक और पारिवारिक समस्याएं पैदा होती हैं और कई बार ये समस्याएं न्यायिक क्षेत्र में भी चली जाती हैं। जैसे मैंने एक आपको बताया था कि पूरी दुनिया में डाइवोर्स का रेट जो है वो बढ़ रहा है।
विवाह टूटने की घटनाएँ जो हैं बढ़ रही हैं। अमेरिका जैसे देश में जो डाइवोर्स का रेट है वो बहुत हाई है, यूरोप में भी बहुत हाई है। दुनिया में कई देश ऐसे हैं जहाँ परिवार टूट गए, परिवार नाम की संस्था ख़त्म हो रही। प्रश्न है कि यदि परिवार नहीं होगा तो आदमी जिएगा कैसे? इसका कोई डिज़ाइन अभी तक मानव जाति में नहीं आया। इसलिए न्याय एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है और इसके कारण से जब रिलेशनशिप टूटती है, जैसे डाइवोर्स होते हैं, उस स्थिति में झगड़े होते हैं, फिर न्यायालय में जाते हैं। डाइवोर्स तो पति पत्नी के बीच में, यदि भाई भाई के बीच में विश्वास टूटता है तो झगड़ा होता है और लड़ाई जो है हिंसक रूप ले लेती है और बाद में अदालतों की शरण में जाना पड़ता है। और यदि राष्ट्र राष्ट्र के बीच में विश्वास टूटता है तो युद्ध पैदा होते। और यदि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे मानव जाति का राष्ट्रों की परस्परता में विश्वास टूटता है, उस स्थिति में हर राष्ट्र मनमानी करता है और विश्व युद्ध तक की संभावनाएँ पैदा हो जाती। एक समय ऐसा था कि हथियार हमारे पास उतने घातक नहीं थे, तो यदि मानव मानव के साथ लड़ता था तो भी एक छोटे से क्षेत्र में ही हिंसा होती थी। लेकिन आज स्थिति ऐसी हो गई है कि दुनिया के बहुत सारे देशों के पास परमाणु हथियार हैं और कभी कोई विश्व युद्ध होता है और विश्व युद्ध में यदि परमाणु हथियारों का उपयोग होता है तो मानव जाति इस पृथ्वी से पता नहीं अनंत काल के लिए समाप्त हो सकती है, ऐसा लोग कह रहे हैं। कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि हमारे पास इतने परमाणु हथियार हैं कि हम इस पृथ्वी का 200 बार विनाश कर सकते हैं। 200 बार इस पृथ्वी पे पूरी लाइफ का विध्वंस कर सकते हैं, इतने हथियार मानव ने। और ये हथियार बनाए क्यों? क्योंकि मानव को मानव के साथ जीना नहीं बन रहा है। और इसीलिए मैंने कहा यदि परिवार टूटेगा तो आदमी किसके साथ जिएगा? अकेले तो जी नहीं सकता, अकेले लड़ सकता है बस। और जैसे जैसे ये सामाजिकता टूटती है, संबंध टूटते हैं, राष्ट्र भी टूटता है, है ना। जैसे दुनिया के कुछ देश थे जो एक समय बहुत विस्तारवादी नीति के अंतर्गत चले गए थे, जैसे रशिया जो है, Poland, Hungary, Romania, Czechoslovakia, East Germany, Uzbekistan, Kazakhstan आदि बहुत सारे कम से कम 20-25 देशों को रशिया ने निगल लिया। लेकिन धीरे धीरे वो डिसइंटीग्रेट हो गए, अलग हो गए और उनमें डेमोक्रेसी आ गई। लेकिन अभी भी कॉन्फ्लिक्ट बना हुआ है। अभी वर्तमान में ही आपने देखा होगा कि जो रशिया और टर्की के बीच के जो दो देश हैं आपस में लड़ रहे हैं और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है कि शायद कभी विश्व युद्ध भी हो सकता है, क्योंकि एक को जो है अमेरिकन लॉबी सपोर्ट कर रही है नाटो कंट्रीज़ जो है सपोर्ट कर रहे हैं और दूसरे को रशियन लॉबी सपोर्ट कर रही है, चाइना और रशिया सपोर्ट कर रहा है। उस स्थिति में यदि कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है तो वर्ल्ड वार थ्री हो सकता है। ऐसा अभी कहीं पे भी जैसे इंडिया और चाइना के बीच में यदि वार होता है तो ये वर्ल्ड वार हो सकता है। वर्ल्ड वार होगा तो करोड़ों की संख्या में लोग मरेंगे और ये भी हो सकता है कि यदि परमाणु हथियारों का अनियंत्रित प्रयोग हो गया तो इस धरती से पूरी मानव जाति समाप्त हो सकती है। इसीलिए न्याय को समझने की ज़रूरत है और न्याय को सभी को समझना पड़ेगा यदि हम ये चाहते हैं, हम जीना चाहते हैं। अभी सुखपूर्वक जीना तो बहुत दूर की बात है, हम इस धरती पे जीना चाहते हैं, इसके लिए हमको न्याय की समझ ज़रूरी है। क्योंकि जो मानव का टूटना है, जिसको हम कहते हैं मानव टूट रहा है, मानव के टूटने का मतलब ही होता है विश्वास का टूटना, संबंधों का टूटना, सामाजिकता का टूटना, व्यवहारिकता का टूटना, राष्ट्रीयता का टूटना, मानवता का टूटना। इसी को कहते हैं मानव में टूटन आ रही, मानव खंड खंड हो रहा है, विखंडित हो रहा है। पहले से ही हम लोग समुदाय चेतना में थे, रंग, नस्ल, वर्ण आदि की समुदाय चेतना में थे और समुदायों के बीच में जो टूटन थी उसके कारण से भी कॉन्फ्लिक्ट हैं। यदि आप हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन को पढ़ते हैं तो आपको ये पता लगेगा कि ज़्यादातर जो वार हुआ है वो समुदायों के बीच में हुआ है, या तो रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट रहा है या एथनिक कॉन्फ्लिक्ट रहा है या कास्ट बेस्ड कॉन्फ्लिक्ट रहा है, जैसे हमारे इंडिया में कास्ट बेस्ड कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलता है, या फिर रंग के आधार पे गोरे और काले के बीच में कॉन्फ्लिक्ट रहा है, या नस्ल के आधार पे, जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार जो है मैंने बताया था कि नस्ल के आधार पे। और ये सारे वार के मूल में यदि कोई चीज़ है तो वो अन्याय है, क्योंकि अन्याय से क्या होता है, संबंध टूटता है। संबंध टूटता है और संबंध जब टूटता है तो मानव दुखी पीड़ित होता है और उसके कारण से उसमें घृणा और द्वेष आता है। द्वेष आता है मानसिक रूप से, जब द्वेष रहता है उसको घृणा कहते हैं, और जब वो फिजिकल रूप में आ जाता है तो उसको हिंसा कहते हैं। यानी जो मानव में जो द्वेष है ना, द्वेष का मतलब होता है दूसरे का नाश करके अपने सुख की कल्पना करना, इसको द्वेष कहते हैं। अभी ये प्रवृत्ति हम लोगों को कई परिवारों में, समाज में देखने को मिलती है, कई जातियों में देखने को मिलती है। दूसरी जाति के लोगों को मार के अपने सुख की कल्पना करते हैं। जैसे जाति कॉन्फ्लिक्ट होता है उसमें वो एक ही जाति के लोगों को मार डालते हैं। जैसा फूलन देवी का आप लोगों ने नाम सुना होगा, एक थी तो उस उसकी जाति के लोगों को कोई दूसरी जाति के लोगों ने लाइन से खड़े होके उनकी हत्या कर दी और उसके रिटेलिएशन में फूलन देवी ने, फूलन देवी डाकू बनी, उसने अपना गैंग बनाया अपनी जाति के लोगों को इकट्ठा करके, और जिस जाति के लोगों ने उनके जाति के लोगों को मारा था उनसे बदला लिया।
तो हमको ये समझना पड़ेगा कि मानव न्याय के बिना नहीं जी सकता है। यदि हम न्याय को सुनिश्चित नहीं करते हैं तो ये कॉन्फ्लिक्ट बने रहेंगे, दुख बना रहेगा, भय बना रहेगा, आतंक बना रहेगा, हिंसा बनी रहेगी और मानव आतंक, हिंसा, युद्ध, लड़ाई, झगड़े, वैर, विरोध, द्रोह, विद्रोह से मुक्ति चाहता है। इसलिए न्याय को समझना ज़रूरी है और इसीलिए मैंने कहा कि मानव मानव के जो संबंध हैं उसी में न्याय समझ में आता है। तो न्याय को सबसे पहले कहाँ समझेंगे तो माता पिता पुत्र पुत्री संबंध में ही समझ पाएँगे। यदि माता पिता पुत्र पुत्री संबंध में यदि स्नेह है, विश्वास है, प्रेम है, ममता है, बच्चों में कृतज्ञता है, गौरव है, तो संबंध है और संबंध का सुख है। और यदि इसके विपरीत उपेक्षा है, उदासीनता है, पलायन है, विरोध है, द्वेष है, तो संबंध में सुख नहीं है और संबंध टूट जाएगा। संबंध टूटेगा तो परिवार टूटेगा, परिवार टूटेगा तो कई प्रकार की समस्याएँ पैदा होती हैं। जैसे जो नए बच्चे पैदा होते हैं और यदि परिवार टूट जाता है तो उनके लिए किंडरगार्टन बनाने पड़ते हैं, जहाँ बच्चों को पाला जाता है। दुनिया में कई देश ऐसे हैं जहाँ बच्चे माता पिता नहीं पालते हैं, क्योंकि माता पिता में जो रिलेशनशिप है अनस्टेबल रिलेशनशिप है या सिंगल पेरेंट सोसाइटी है, सिंगल पेरेंट्स वाला है। तो अब एक एक माँ या एक पिता तो अपने संतान को पाल नहीं सकती है, तो फिर वो क्रैश बना देते, उस क्रैश में बच्चों को दे देते हैं। उन क्रैश का नियंत्रण जो है वो राज्य करता है। तो राज्य जो है वो खाने पीने की व्यवस्था तो कर सकता है, लेकिन वो मूल्यों का, संस्कृति का, भाषा का संस्कार नहीं दे सकता है। और इसलिए वहाँ न्याय की कल्पना नहीं की जा सकती। माता पिता के अंदर में नैसर्गिक रूप से कर्तव्य दायित्व का भाव होता है, ममता वात्सल्य का भाव होता है, स्नेह रहता है। लेकिन यदि जिनके साथ संबंध नहीं है या जिनका कोई संबंध नहीं, वो नौकरी करने के लिए क्रेश में जाते हैं, उनमें ममता वात्सल्य हो जाना हो सकता है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो सकता है, लेकिन संभावना कम होती है। एक ये समस्या पैदा होती है। दूसरी समस्या ये पैदा होती है कि परिवार में बुजुर्ग पल जाते हैं। यदि परिवार है तो जब हमारे हाथ पैर अशक्त हो जाते हैं, इंद्रियाँ अशक्त हो जाती हैं, शरीर कमज़ोर हो जाता है, वृद्धावस्था रहती है, तो परिवार में यदि संबंध रहते हैं तो उनकी सेवा हो जाती, उनका देखभाल हो जाती, उनके भावनाओं का सम्मान हो जाता है। लेकिन यदि यही यदि किसी संस्था में पलते हैं, जैसा आजकल हम लोग देख रहे हैं, वृद्धाश्रम में जो है माता पिता चल जा, चले जाते हैं तो उनका चिकित्सा का व्यवस्था तो हो सकता है, खाने पीने का व्यवस्था हो सकता है, लेकिन उनके दुख का इलाज नहीं हो सकता है। वहाँ दुखी ही रहते हैं, क्योंकि संबंधहीनता में मानव दुखी होता है। इसलिए न्याय को समझना पड़ेगा हमको, परिवार में, समाज में, राष्ट्र में, अंतर्राष्ट्र में, है ना, सामाजिक संबंधों में, और उसके प्रभाव को समझना पड़ेगा। अन्याय को भी इसी प्रकार से समझना पड़ेगा, उसके कारण से सोशल डिसइंटीग्रेशन को देखना पड़ेगा। मैंने आपको बताया था कि एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट थे जिनका नाम अल्बिन टॉफलर था। एल्विन टॉफलर ने एक किताब लिखी जिसका नाम है फ्यूचर शॉक, और उस फ्यूचर शॉक जो है दुनिया की बहुत ज़्यादा बिकने वाली किताबों में शामिल थी। और उस फ्यूचर शॉक में उन्होंने मूल जो उसका कंटेंट था वो सोशल डिसइंटीग्रेशन था, और दूसरा था इंडिविजुअलिटी के कारण से परिवार कैसे टूट रहे हैं, वही व्यक्तिवाद के कारण से परिवार का कैसे डिसइंटीग्रेशन हुआ अमेरिकन सोसाइटी में, यूरोपियन सोसाइटीज़ में, उसके कारण से क्या समस्याएँ पैदा हुई वो भी उन्होंने उस किताब में उसको उल्लेख किया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सब न्याय से जुड़े हुए मुद्दे हैं। इन मुद्दों को यदि हम शिक्षा के माध्यम से विद्यार्थियों के अंदर या नई पीढ़ी के अंदर यदि हम न्याय के सिद्धांतों को प्रतिष्ठित करते हैं तभी ये समाज बच पाएगा, नहीं तो किसी न किसी दिन अन्याय के चलते युद्ध का शिकार होगा, और युद्ध के शिकार में किसी गलत आदमी के हाथ में यदि हथियार चलाने की ताकत आ गई, कोई जैसा अभी नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट के बारे में सुनते हैं, तो फिर वो अनियंत्रित रूप से परमाणु हथियारों का प्रयोग कर सकता है और उससे बड़ी संख्या में या समूची मानव जाति इस पृथ्वी से समाप्त हो सकती है। इसके बाद तीसरी चीज़ है जिसको मैंने कहा था कि हमको हर हर स्तर पे व्यवस्था के साथ व्यवस्था में जीने को सीखना पड़ेगा। और मैंने कहा परिवार एक व्यवस्था है, समाज एक व्यवस्था है, राज्य एक व्यवस्था है, पूरी मानव जाति में सभी राष्ट्र मिलके एक ऑर्डर को बनाना चाहते हैं जिसको global order, world global order कह रहे हैं। और इसके अलावा ये जो ऑर्डरलीनेस है ये सभी में रहती है, परमाणु भी ऑर्डर में ही रहता है, पेड़ पौधों में भी एक ऑर्डरली अरेंजमेंट है, जीव शरीर में भी, मानव का शरीर भी एक ऑर्डरली अरेंजमेंट है। कैसे समझेंगे मानव का शरीर एक ऑर्डरली अरेंजमेंट है? क्योंकि मानव के अंदर ताप का संतुलन होता है। बाहर कितनी भी गर्मी और ठंडी हो, लेकिन मानव के शरीर के अंदर का ताप कांस्टेंट रहता है।
इसी प्रकार से खनिजों का संतुलन रहता है, साल्ट लेवल, शुगर लेवल, है ना, पोटेशियम लेवल, इन सब का एक बैलेंस रहता है। और यदि ये बैलेंस बना रहता है तो शरीर ऑर्डर में रहता है, नहीं तो शरीर डिसऑर्डर में चला जाता है। इसी प्रकार से ये सभी प्रकार की अवस्थाएँ आपस में मिलके एक ऑर्डर को क्रिएट करती हैं और उस ऑर्डर के कारण से क्लाइमेट का एक ऑर्डर बनता है, जिसको हम लोग ऋतु संतुलन कह रहे हैं। क्लाइमेट का बैलेंस बना रहता है और यदि क्लाइमेट का इम्बैलेंस होता है उसके कारण से नए-नए प्रकार की एनवायरमेंटल प्रॉब्लम पैदा होती हैं, उत्पादन में उनका असर पड़ता है और उत्पादन में असर पड़ने से इकोनॉमिक साइकिल के ऊपर भी असर पड़ता है। इकोनॉमिक साइकिल पे असर पड़ने से मानव के लिए समस्याएँ पैदा होती हैं। तो इसलिए हमको परमाणु से लेके ग्रह गोल नक्षत्र तक और एक जीव से लेके एक कोशीय जीव से लेके मानव शरीर रचना तक जो ऑर्डर है उस ऑर्डर को समझना पड़ेगा, उस ऑर्डर के अनुकूल जीने को प्रतिष्ठित करना पड़ेगा मानव जाति में। यदि हम जिसको हम कह रहे हैं यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़, मतलब मानव के सार्वभौमिक मूल्यों को यदि हमको समझना है तो ये एक अनिवार्यता है, आवश्यकता है, जिसको हम सबको समझना ही पड़ेगा। हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, ये जागृति के लिए अनिवार्य है, है ना। कोई कहे कि मैं ह्यूमन वैल्यूज़ को नहीं पढ़ता हूँ, मेरा इंटरेस्ट नहीं है, मैं तो इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए आया था और मैं इंजीनियरिंग पढ़ के पैसा कमाना चाहता हूँ, हो सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं संकट में पड़ेगा, उसका इंडस्ट्री संकट में पड़ेगा, उसका नौकरी, उसका जीना, उसका हेल्थ जो है, उसके मेंटल जो डिसऑर्डर्स हैं उसके अंदर होंगे, साइकोसोमेटिक डिसीजेस होंगी, उसमें अकेलापन आ सकता है यदि उसको न्याय की समझ नहीं है। इसलिए आपको समझना ही पड़ेगा, ये अनिवार्यता है, इससे बचा नहीं जा सकता। और यदि इससे बचना है तो हम ये कहेंगे पूरी मानव जाति जो है सुसाइड करने की ओर जा रही, आत्महत्या की ओर जा रहे हैं, जबकि मानव आत्महत्या नहीं करना चाहता, मानव जीना चाहता है। और उसी प्रकार से मैंने ये भी बताया, ये स्लाइड जो है हमारी बेसिक स्लाइड है जिसके आधार पे यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज़ का फ्रेमवर्क बनाया जाता है, फिलासॉफिकल फ्रेमवर्क जिसको कहते हैं। और उसमें ये कहा था कि सत्य का भी, सत्य के साथ जीना भी हमको सीखना पड़ता है। और सत्य क्या है कि एग्जिस्टेंस is को एग्जिस्टेंस, यानी जो जीना है वो सह अस्तित्व में ही होता है, अकेले में जीना नहीं होता। इस सिद्धांत को समझना पड़ेगा।
जैसे वनस्पति संसार है, वो भी सह अस्तित्व में ही रहता है, क्योंकि उसको हवा, पानी, मट्टी जो है, पोषक तत्व तो उसको पदार्थावस्था से मिलते हैं, तभी वो जी पाता है। इसी प्रकार से जीव संसार को हवा, पानी, मट्टी, भोजन आदि मिलता है पेड़ पौधों से और मटेरियल मिनरल ऑर्डर से, और ऐसे ही मानव का है। तो इसलिए सह अस्तित्व के सिद्धांत को समझना पड़ेगा। और मैंने ये कहा कि ये जो सह अस्तित्व है, ये प्रकृति की चारों अवस्थाओं में है, पदार्थावस्था, प्राणावस्था, जीवावस्था, ज्ञानावस्था में भी है, और मानव में भी परिवार, समाज, राष्ट्र, अंतर्राष्ट्र के रूप में सह अस्तित्व है। हर मानव संतान परिवार के सह अस्तित्व में ही जी पाती है। यदि परिवार में सह अस्तित्व टूटता है तो मानव का जीना संभव नहीं है, फिर वो वैसे ही जी सकता है जैसा हम लोग क्रैश के रूप में या जिसको हम वृद्धाश्रम के रूप में देख रहे हैं। और वृद्धाश्रम और क्रैश की व्यवस्था भी तभी हो सकती है जब राज्य में सह अस्तित्व बना है। यदि राज्य में भी केओस आ जाएगा, डिसऑर्डर आ जाएगा, तो हम जैसे जंगल में जीते हैं उस जगह पे चले जाएंगे। जंगल में हर जीव जो है अपने अपने तरीके से जीता है। एक, एक छोटी से अल्प अल्प काल तक ही उनके जो जानवरों के जो माता पिता होते हैं वो अपनी संतान की रक्षा करते हैं, और उसमें भी सभी जीव जानवर नहीं करते, कुछ ही करते हैं, है ना। तो सभी जीव जानवर में वो ममता विकसित नहीं हो पाती है, लेकिन कुछ जानवरों में रहती है, लेकिन उसकी निरंतरता नहीं है। मानव में ममता, वात्सल्य, स्नेह, प्रेम की निरंतरता पाई जाती है, और ममता, वात्सल्य, प्रेम, स्नेह में ही मानव सुखी रह सकता है। इसके विपरीत मानव सुखी नहीं रह सकता है। इस बात को हमको बहुत गहराई से समझने की ज़रूरत है। फिर जैसा मैंने आपको बताया था कि हर संबंध का आधार विश्वास होता है। विश्वास होता है तो सुख, शांति, संतोष, आनंद है, प्रसन्नता, हस, हर्ष है, उमंग, उल्लास है, यानी उत्सवपूर्वक जीना होता। अविश्वास है तो हम उत्सवपूर्वक नहीं जीते हैं, वैर विरोध पूर्वक जीते हैं। फिर विश्वास को कैसे समझना है, विश्वास में क्या समझना है, इसकी भी मैंने बात की थी। विश्वास में कैसे जिया जा सकता है, इस पे थोड़ी सी बात की थी। फिर ये बताया था कि मानव जाति में जो भी संबंध होते हैं वो सात संबंध होते हैं। उन सात संबंधों में अपेक्षाएं रहती हैं, निहित अपेक्षाएं रहती हैं। फिर ये भी कहा कि समझना क्या है और जीना क्या है। तो समझने के लिए कहा कि फंडामेंटली यदि देखें तो मानव जाति में तीन ही प्रश्न रहे हैं। मैं, मैं क्या हूँ, क्यों हूँ, कैसा हूँ, है ना। मानव क्या है, क्यों है, कैसा है, और ये प्रकृति क्या है, क्यों है, कैसा है। मानव को जब समझने जाते हैं तो समाज उसमें शामिल हो जाता है। तो समाज क्यों है, यानी परिवार क्यों है, समाज क्यों है, राष्ट्र क्यों है, अंतर्राष्ट्र क्यों है।
ये समझने के मूल मुद्दे होते हैं। फिर प्रकृति के साथ अस्तित्व है ही, तो अस्तित्व क्या है, और इसके साथ मैं, मेरा अपना होना, मेरा अपना होना शरीर की सीमा तक है या शरीर त्यागने के बाद भी मैं बना रहता हूँ, जैसा हमारी परंपराओं में हम सुनते आ रहे हैं। फिर कहा ये जो समझने की विधि है, तो परंपरा में पहले हम लोग एक विधि का उपयोग करते थे जिसको, जिसको दार्शनिक विधियाँ कहते हैं, और उनमें हम लोग भक्ति और विरक्ति दो विधियों से चीज़ों को समझने की कोशिश करते थे। उसमें जितनी सफलता हुई, असफलता हुई, वो मानव जाति के समक्ष है। लेकिन अभी जो विधि प्रचलित है वो निरीक्षण, परीक्षण, सर्वेक्षण है। तो स्वयं में निरीक्षण करना, परस्परता में उसका परीक्षण करना और सार्वभौमिकता में सर्वेक्षण करना। सर्वेक्षण करने का सार्वभौमिकता में कैसे करते हैं, तो सैंपल विधि से करते हैं। जैसे मान लीजिए हमको भारत का सर्वे करना है तो हम हर राज्य में से सौ सौ सैंपल लेके ऐसे हज़ार दो हज़ार सैंपल के माध्यम से हम एक सर्वेक्षण करके सार्वभौमिकता को, है ना, सबकी अपेक्षाओं को, जो भी हमको हमारा प्रश्न है उससे संबंधित समाधान को, उसकी यूनिवर्सलिटी को, उसके सिद्धांत को, उसके नियम को हम लोग समझ सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो विधि बताई जा रही है वो कोई योग, आसन, ध्यान, है ना, उपासना, साधना, हठ योग, इस सब की बजाय ये कहा जा रहा है कि निरीक्षण, परीक्षण, सर्वेक्षण है, क्योंकि आप एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में इसी विधि को अप्लाई करते हैं। निरीक्षण, परीक्षण, सर्वेक्षण विधि से ही जो प्राकृतिक सिद्धांत हैं, जिसको लॉ ऑफ फिजिक्स कहते हैं या लॉ ऑफ इंजीनियरिंग कह रहे हैं और जिसको लॉ ऑफ मैकेनिक्स कहते हैं, वो भी इसी विधि से समझ में आती है। निरीक्षण, परीक्षण, सर्वेक्षण विधि से ही समझ में आते हैं और तभी उनकी यूनिवर्सलिटी पे विश्वास होता है। यूनिवर्सलिटी पे विश्वास होता है तभी हम उसका एप्लीकेशन इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के रूप में कर पाते हैं। तो इसलिए समझने की विधि यही है, इसको सब है। इसके बाद मैंने कहा कि जो लोग केवल ऐसा सोचते हैं कि मैं हूँ बस, मेरा जीवन है, मैं हूँ, है ना, मेरी लाइफ, और मेरी लाइफ से किसी को मतलब नहीं होना चाहिए, ऐसा जो लोग सोचते हैं वो संबंध में नहीं जी पाते हैं। और संबंध में नहीं जीते तो एक सीमा तक आपकी इंडिविजुअलिटी चल जाती है, लेकिन जब आप किसी दूसरे के साथ नहीं होते तो दूसरा भी आपके साथ नहीं होता है। ऐसी स्थिति में आप अकेले हो जाते हैं। अकेला आदमी केवल भौतिक वस्तुओं के साथ रह सकता है, वो किसी के साथ रिलेशनशिप में नहीं रह पाता है। और इसीलिए मैंने देखा है कि जो अति संपन्न लोग हैं, जो भौतिकता पे ज़्यादा विश्वास करते हैं, उनमें मैरिज रिलेशनशिप जो है वो अनस्टेबल हो रही, अस्थिर हो रही।
क्योंकि जब दोनों शादी करने के बाद भौतिकता से सुखी होने के लिए लक्ष्य बना लेते हैं तो उनमें आपस में रिलेशनशिप का सुख विकसित ही नहीं हो पाता है। तो इसलिए संबंध को समझने के लिए मैं हूँ और दूसरा भी है, परिवार है, समाज भी है, और परिवार समाज के साथ प्रकृति भी है, व्यवस्था भी, इन सब के योगफल में ही समझने की क्रिया होती है। जो लोग अकेले चलते हैं उनको अकेले जीना पड़ता है और अकेले जीने में कोई सुख नहीं होता है। फिर वो मानसिक रूप से विक्षिप्त होते हैं, मानसिक रूप से परेशान होते हैं, संबंधों में समस्या बन जाते हैं, है ना। और जब कोई व्यक्ति संबंध में समस्या बनता है तो वो परिवार, समाज, राष्ट्र में भी समस्या बन जाता है। और ऐसा व्यक्ति के हाथ में यदि पावर आ जाती है तो वो प्रकृति का भी मनमाना उपयोग करता है। तो इसलिए सह अस्तित्व में ही समझने की क्रिया होती है। इसलिए हमको स्वयं को भी समझना है और संबंध को भी समझना है, क्योंकि हम स्वयं को समझ लें और संबंध को नहीं समझेंगे तो जीना नहीं होगा। इसलिए जीने के लिए दोनों चीज़ों को समझना ज़रूरी है। फिर मैंने कहा कि जब हम स्वयं को समझने जाते हैं तो पता लगता है कि मैं दृष्टा कर्ता भोक्ता हूँ, है ना। विश्वास और संबंध पूर्वक यदि मैं जीता हूँ तो मेरे अंदर आशा, विचार, इच्छा जो है वो नियंत्रित, संतुलित रहते हैं। और यदि मेरे अंदर अविश्वास है और संबंध नहीं है, यानी संबंध में न्याय नहीं है, तो हमारा आशा, विचार, इच्छा जो है वो अनियंत्रित हो जाता है, असंतुलित हो जाता है, डिसऑर्डरली हो जाता है। और वही डिसऑर्डर जो है वो अंतर्द्वंद्व को पैदा करता है और मानसिक तनाव को पैदा करता है, और मानसिक तनाव के कारण से मानसिक पीड़ा पैदा होती, पागलपन पैदा हो जाता है। इसी को डिसऑर्डर को ही पागलपन कहते हैं। तो हम सुख तो ऐसी स्थिति में फिर सुखी नहीं रह सकते। इसलिए सुखी होने के लिए ज़रूरी है कि हम विश्वास के साथ जिएं और रिलेशनशिप में जो सम्मान, स्नेह, प्रेम, ममता, वात्सल्य है उसको समझें और एक दूसरे के भावनाओं का सम्मान करें, तभी हम जो है सुख, शांति, संतोष, आनंद के साथ, प्रसन्नता के साथ जी सकते हैं। फिर ये बताया कि हम लोग कन्फ्यूज़न कहाँ हो रहा है, क्योंकि हम अपने को शरीर मान के जीने लगते हैं। हमको ऐसा लगता है कि हम शरीर ही हैं और शरीर है तो शरीर के साथ जीना क्या होगा, तो इंद्रियों के साथ जीना होगा, है ना। जो भी सेंसरी प्लेजर्स हैं उतना ही जीना होगा। जबकि हम जीने को समझने जाते हैं तो जीना रिलेशनशिप में ही होता है। जैसे कल प्रदीप जी कह रहे थे कि यदि कोई रोटी आपको फेंक के देगा आपको स्वीकार नहीं होगा, है ना, क्योंकि आपको शरीर के पोषण से ज़्यादा रिस्पेक्ट की आवश्यकता है और इसलिए मानव सम्मानपूर्वक भोजन की व्यवस्था करता है, केवल भोजन की व्यवस्था नहीं करता है, है ना। इसीलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है डिग्निटी ऑफ ए इंडिविजुअल। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इस बात की आश्वासन दे रहा है कि हर व्यक्ति की डिग्निटी को भी सुनिश्चित किया जाएगा। और साथ साथ वो ये भी कह रहा है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय। यदि आप अपने कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है कि न्याय के साथ डिग्निटी, यानी हमको भोजन केवल इसलिए नहीं चाहिए जैसा जानवरों को चाहिए, हमको सम्मान के साथ चाहिए। हमको यदि हम, हमारे अंदर अविश्वास हो जाए, जैसे हमारे रिलेशनशिप में हमको अविश्वास हो जाए तो भोजन पे भी अविश्वास हो जाएगा। यदि आप किसी रेस्टोरेंट पे अविश्वास हो जाए कि ये ख़राब तरीके से बनाता है तो आप भोजन पे भी अविश्वास हो जाएगा। इसलिए विश्वास ही जीने की विधि है। तो इसलिए विश्वास को बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि शरीर के साथ अपने होने को भी पहचानना चाहिए, क्योंकि मेरा अपना होना जो है वो आशा विचार इच्छा के रूप में रहता है। आशा विचार इच्छा के रूप में हम अपने होने को पहचानते हैं और शरीर का होना भौतिक रासायनिक क्रिया है जो अंग अवयवों के साथ होता है और शरीर की आवश्यकताएँ रोटी, कपड़ा, मकान के रूप में रहती हैं। इस पे भी मैंने बात की, फिर मैंने जीवन की क्रियाओं के ऊपर बहुत सारी बात की। मन में क्या होता है, वृत्ति में क्या होता है। जैसे मैंने कहा कि मन में आस्वादन चयन होता है, वृत्ति में तुलन विश्लेषण होता है, चित्त में चित्रण और चिंतन नाम की क्रिया होती, बुद्धि में बोध और संकल्प नाम की क्रिया होती, आत्मा में अनुभव प्रमाण नाम की क्रिया। ये सबको अध्ययन किया जा सकता है है ना। तो मन में जो है उसी को आशा कहते हैं, वृत्ति में जो तुलन विश्लेषण है उसी को विचार कहते हैं, चित्त में जो चित्रण और चिंतन है वही इच्छा के रूप में रहता है, और बुद्धि में जो बोध होता है यानी जो ज्ञान संपन्नता आती है उसी को ऋतंभरा कहते हैं, और आत्मा के अंदर हम प्रामाणिक अनुभव होता है वही व्यक्ति प्रामाणिकता के साथ जी पाता है। तो इस तरीके से जीवन के अंदर के क्रियाकलाप को समझने से हमारे अपने अंदर स्वयं में विश्वास बनता है। यदि हम स्वयं को शरीर मान के जीते हैं तो ये जो जीवन के अंदर का क्रियाकलाप है ये उपेक्षित रहता है और इसीलिए फिर हम निर्णय नहीं कर पाते, क्योंकि तुलन विश्लेषण ठीक से नहीं होगा तो निर्णय नहीं होगा, सही गलत की समझ नहीं होगी तो निर्णय नहीं होगा। वो एक प्रश्न था ना, त्वरित निर्णय कैसे हो सकता है? तो त्वरित निर्णय के लिए कुछ आवश्यक चीज़ों को हमको समझना होता है, जैसे सही गलत क्या है, और हमारे अंदर तुलना करना और विश्लेषण करना आना चाहिए। यदि ये दोनों का योगफल ठीक है तो हम त्वरित निर्णय ले सकते हैं, और यदि हमको तुलना करना विश्लेषण करना नहीं आता है और हमारे अंदर सही गलत क्या है इसका निश्चय नहीं है, यदि इसका हमको पता नहीं है तो हम निर्णय नहीं ले पाएंगे, है ना। इसलिए निर्णय, त्वरित निर्णय लेने के लिए जीवन के अंदर के क्रियाकलाप को समझने की आवश्यकता होती है।
और इसी को फिर मैंने और विस्तार से बताया था कि जो मेरी आवश्यकता है वो स्वयं की सही समझ से आती है, पूरी होती है। स्वयं में विश्वास के रूप में मेरी आवश्यकता है। मेरे जिनके साथ संबंध है उसमें यदि सहयोग है तो मेरी आवश्यकता पूरी होती, असहयोग जो है वो मेरी आवश्यकता नहीं। यानी संबंधों में न्याय की समझ जो है वो मेरी आवश्यकता है और नियम की समझ, विधि व्यवस्था की समझ मेरी आवश्यकता है, जिसको हम कहते हैं ज्ञान, ज्ञान का होना, क्योंकि अज्ञान मेरी आवश्यकता नहीं। तो जो आदमी अज्ञान में रहता है वो भय में रहता है, और जिसके अंदर ज्ञान होता है, किसका ज्ञान? नियम, न्याय, धर्म, सत्य का ज्ञान, विधि का ज्ञान, व्यवस्था का ज्ञान, मूल्यों का ज्ञान। यदि ये ज्ञान होता है तो हमारा स्वयं में विश्वास होता है, हम सुख, शांति, संतोष, आनंद पूर्वक जीते। और शरीर की आवश्यकता बिल्कुल अलग है। शरीर की आवश्यकता आहार, आवास और साधन के रूप में रहती है, जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा में रोटी, कपड़ा, मकान आदि बोलते हैं ना। और शरीर की आवश्यकता उत्पादन विधि से आती है, और जो मेरी आवश्यकता के लिए उत्पादन नहीं होता, विश्वास, सहयोग, सम्मान, प्रेम का कोई उत्पादन नहीं होता, ना ये बाजार में खरीदे जा सकते, ना इसको कोई बेच सकता है, ना इसकी मार्केटिंग होती है, है ना। ये सही समझ से ही आते हैं। यदि हम सही तरीके से सोचने की समझ अपने अंदर, सोच समझ को विकसित करते हैं, तभी मेरे अपने अंदर में ज्ञान आता है, विश्वास आता है, न्याय की समझ आती, विधि व्यवस्था में जीना बनता है, जो मेरी आवश्यकता है। और शरीर की आवश्यकता जो है वो रोटी, कपड़ा, मकान है, वो उत्पादन से ही पूरी होती है। यदि मानव उत्पादन नहीं करेगा तो मानव गरीबी में चला जाएगा, अभाव में चला जाएगा, दरिद्रता में। और इसीलिए मानव ने, पूरी मानव जाति ने उत्पादन प्रणालियों को सुनिश्चित किया, उत्पादन व्यवस्था को बनाया, उत्पादन की नीतियाँ बनाई, उत्पादन के साथ उत्पादित वस्तु को संग्रह करने की नीति, नीतियों को बनाया, उनके विपणन और विनिमय की व्यवस्था को सुदृढ़ किया। इस तरीके से शरीर की आवश्यकता भी एक अनिवार्य काम है। इसलिए मानव को दोनों चीज़ों को समझना होता है। मेरी आवश्यकता पूरी होती है तो हम समाधानित होते हैं, शरीर की आवश्यकता पूरी होती है तो हम समृद्ध होते हैं। समृद्धि का मतलब है शरीर के लिए जो रोटी, कपड़ा, मकान चाहिए वो आवश्यकता से अधिक होना चाहिए। आवश्यकता से कम होता है तो हम दुखी होते हैं। इसके बाद ये भी बात आपसे की थी, सबसे शुरू में यहीं से बात शुरू की थी कि व्यक्ति, परिवार, समाज और विश्व के बीच में अंतर संबंध है। व्यक्ति से परिवार है, परिवार से समाज है, समाज से राष्ट्र और राष्ट्र से अंतर्राष्ट्र है। और अंतर्राष्ट्र जो कुछ करता है उससे राष्ट्र को कुछ मिलता है, राष्ट्र कुछ करता है उससे समाज को कुछ मिलता है, समाज कुछ करता है उससे परिवार को मिलता है। परिवार में जो भी क्रियाकलाप होता है उससे हर व्यक्ति, परिवार के हर सदस्य को उसका कोई ना कोई हिस्सा मिलता है। तो इस तरीके से इसके अंतर संबंध को समझना ज़रूरी है, क्योंकि सभी एक दूसरे के लिए हैं। मानव मानव समाज जो है आपस में सह अस्तित्व पूर्वक है और इसीलिए हर व्यक्ति के विकास और जागृति में दूसरे का सहयोग अनिवार्य रूप से ही रहता है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसके विकास और जागृति में दूसरों की मदद ना हो। तो इसलिए कृतज्ञता को हमको समझना चाहिए। फिर ये कहा कि मानव की आवश्यकताएँ एक दूसरे के सहयोग से ही पूरी होती हैं। यदि हम इस सहयोग के सिद्धांत को नहीं समझते हैं, सह अस्तित्व के सिद्धांत को नहीं समझते हैं, तो हमको मानव मानव या मानव के जो संबंध हैं उनमें जीना नहीं बनता है। इसलिए इनको बहुत अच्छे से समझने की आवश्यकता है। और इसी प्रकार से जो बात की थी कि प्रकृति में भी चारों अवस्थाओं का अंतर संबंध है। ये चारों अवस्थाएँ एक दूसरे से हैं, एक दूसरे के लिए हैं और एक दूसरे के साथ हैं। और इससे ये पता लगता है कि मानव के विकास में पदार्थावस्था, प्राणावस्था, जीवावस्था का श्रम और पूरकता लगी हुई है, है ना। यदि हम इस सिद्धांत को समझते हैं तो हम प्रकृति में जो सह अस्तित्व है, प्रकृति में जो ऑर्डरलीनेस है, पर प्रकृति में जो परस्पर पूरकता है, प्रकृति में जो परस्पर उपयोगिता पूरकता है, उन सिद्धांतों के आधार पे हम अपने जीने को सुनिश्चित करके अनंत काल तक इस पृथ्वी पे सुखपूर्वक जी सकते हैं। और यदि ये सहअस्तित्व टूटता है तो मानव सहित जीव संसार, वनस्पति संसार भी इस धरती से समाप्त हो सकता है। और फिर मैंने आपको बताया था कि जो भी मूल्यों के साथ जीना है उसमें कृतज्ञता एक अनिवार्य चीज़ है। कृतज्ञता को मैंने बताया था, कृतज्ञता का मतलब होता है मेरे विकास और जागृति में, मेरे परिवार के विकास और जागृति में या मेरे समाज के विकास और जागृति में दूसरे का योगदान है, इसकी स्वीकृति, इसकी स्वीकृति, इसी का नाम है कृतज्ञता। तो मेरे विकास जागृति में परिवार का योगदान है, मेरे विकास जागृति में समाज का योगदान है, प्रकृति का योगदान है, और जो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक व्यवस्थाएँ हैं, संवैधानिक व्यवस्थाएँ हैं, उनका योगदान है। इसकी स्वीकृति होना, यह स्वीकृति ही संबंध का भी आधार है और यह स्वीकृति का भाव ही कृतज्ञता है। यदि हम केवल कृतज्ञ हो जाते हैं तो बहुत सारी समस्याएँ हमारे व्यवहार से ठीक हो जाती हैं, क्योंकि कृतज्ञता होती है तो गौरवता होती है, गौरवता होती तो सरलता आती है, सरलता का मतलब होता है निरअहंकारिता आती है, है ना, निरअहंकार। यदि हम अहंकार में होते तो हम सरल नहीं होते, जटिल हो जाते हैं। और जब हम निरअहंकार के साथ रहते हैं यानी सरलता से रहते हैं तो हमारा जीना सहज हो जाता है। जैसे माता पिता के साथ बच्चे सहज रहते हैं, और यदि सहज रहते हैं, यदि हम संबंधों में सहज रहते हैं, परिवार संबंधों में सहज रहते हैं तो सामाजिकता आती है। समाज संबंध में सहज रहते हैं तो मानवीयता आती है। मानवीयता से ही व्यवस्था है और सहअस्तित्व है और सहअस्तित्व में से के लिए कृतज्ञता प्रकट होती है। इस तरीके से हमको कृतज्ञता को समझना चाहिए। तो कृतज्ञता यदि है, सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड है आपका अपनी संस्था के प्रति, अपने शिक्षकों के प्रति, अपने माता पिता के प्रति, इस राष्ट्र को बनाने वाले जो महापुरुष हैं उनके प्रति, जिन्होंने भी हमारी इंजीनियरिंग, साइंस, मेडिसिन्स आदि में जो भी रिसर्च अनुसंधान किया है जिसका लाभ हमको मिल रहा है, उन सब के प्रति यदि सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड है तो भी हमारे अंदर अपने आप ह्यूमन वैल्यूज़ जो है वो परकुलेट होने लगते हैं, अभिव्यक्त होने लगते हैं। तो इसलिए कृतज्ञता जो है एक आधार है, है ना, मूल्यों में एंटर करने के लिए, मूल्यों के साथ जीने के लिए कृतज्ञता एक बहुत अनिवार्य मूल्य है। फिर आपको बताया था कि मानव का जो संपूर्ण क्रियाकलाप है वो वस्तुतः संबंधों का ही विस्तार है और मूल रूप से परिवार संबंध का ही विस्तार है। परिवार का ही विस्तार राष्ट्र होता है और राष्ट्र का ही विस्तार अंतर्राष्ट्र होता है। तो जो भी परिवार में क्रियाकलाप होता है वो राष्ट्र में क्रियाकलाप होता है। जैसे परिवार में शिक्षा का काम होता है, परिवार में सुरक्षा का काम होता है, परिवार में उत्पादन होता है, है ना, परिवार में, परिवारों में विनिमय कार्य भी होता है। हम जो उत्पादन करते हैं उसका विनिमय करते हैं तो विनिमय कार्य भी होता है, है ना। और स्वास्थ्य संयम भी होता है, माता पिता अपने बच्चों के स्वास्थ्य का ख्याल रखते हैं। यही काम राज्य में होता है। राज्य भी शिक्षा का व्यवस्था करती है ना, राज्य बड़े स्तर पे करती है ताकि जो परिवार में ना हो पाए वो सुलभ हो जाए। उसके अर्थ में राज्य और समाज जो है व्यवस्था करता है। तो समाज और राज्य जो भी काम करता है वो परिवार की सुलभता के लिए, उसको शिक्षा सुलभ हो जाए, चिकित्सा सुलभ हो जाए, अन्य जो आवश्यक वस्तुएँ हैं वो सुलभ हो जाएं, उस अर्थ में समाज और राष्ट्र काम करता है। इसलिए हमको संबंधों का पहचान, मूल्यों का निर्वाह परिवार, समाज एवं व्यवस्था के रूप में हमको करना चाहिए। ऐसा करने से ही, संबंध का पहचान होने से ही हमारे अंदर कर्तव्य दायित्व के निर्वाह की सहज स्वीकृति होती। यदि हमारे पास संबंध का स्वीकृति नहीं होती तो कर्तव्य दायित्व का निर्वाह नहीं होता। जैसे कल प्रदीप जी ने एक उदाहरण दे के समझाया था कि जैसे हम ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, उस स्थिति में जब हम अकेले रहते हैं, किसी संबंध नहीं फैलाते हैं, तो सीट में फैल के लेट जाते हैं।
और इसके बाद जब कोई हमारा परिचित आता है तो हम उसके लिए जगह करते हैं। और यदि जगह नहीं होती है और कोई हमारा रिस्पेक्टेड यानी हमारा बुज़ुर्ग, हमारे संबंध में कोई बुज़ुर्ग व्यक्ति आ जाता है या गुरु आ जाता है जिसका हम सम्मान करते हैं तो हम खुद खड़े हो जाते हैं, उसको बिठाते हैं। तो जो संबंध की पहचान के साथ ही कर्तव्य दायित्व निर्वाह की क्रिया होती है। यदि संबंध का पहचान नहीं होता है तो कर्तव्य दायित्व नहीं आता है। जैसे हम भीड़ में रहते हैं तो कोई कर्तव्य दायित्व का बोध नहीं रहता है। तो भीड़ में भी यदि हम किसी संबंधी को पहचानते हैं तब उसके साथ जो है मूल्य निर्वाह होता है। इसको समझने की ज़रूरत है। फिर ये भी कहा था कि संबंध एवं संपर्क का निर्वाह ही सामाजिकता है, जिसको हम लोग कह रहे हैं कि सेंस ऑफ, है ना, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसको कह रहे हैं, है ना, सामाजिक सरोकार जिसको कह रहे हैं, जिसको हम सामाजिकता कहते हैं। तो सामाजिकता का मतलब है परिवार परिवार के बीच में परस्पर विश्वास हो, स्नेह हो, परस्पर भागीदारी हो उत्पादन में, चिकित्सा में, शिक्षा में। यदि परस्पर भागीदारी करते हैं तभी वो सामाजिकता है। यदि हम केवल स्वार्थी हैं तो सामाजिकता नहीं है। तो सामाजिकता की शुरुआत जो है वो परार्थ और परमार्थ के रूप में होती है। जब कोई परिवार जो है समाज व्यवस्था में भागीदारी करता है और यदि वो कुछ कर पाता है समाज में, तब वो अपने में उसको गौरव होता है। केवल अपना दाल रोटी खा लिए और मर गए, इसमें गौरव नहीं होता है। जब हम दूसरे के लिए कुछ कर पाते हैं तब हमारे अंदर अपने में गौरव होता है और हमको अपना अपना जो जीवन है वो सफल लगता है। यदि हम समाज के लिए कुछ कर नहीं पाए, केवल समाज का शोषण करते रहे, या हमारे माता पिता ने जो भी कमाया उसको खाते रहे, या हमने भी जो कमाया वो हम अपने परिवार में ही उपयोग करते रहे, तो गौरव नहीं होता। हमको ऐसा नहीं लगता हम ज़िंदगी में सफल हुए। तो सामाजिकता में यदि हम अपनी समाधान को, अपनी समृद्धि को, अपनी प्रतिभा को, अपने व्यक्तित्व को यदि सामाजिकता में नियोजित करते हैं और उसमें कोई ऐसी चीज़ को स्थापित करते हैं जिससे परिवार में, समाज में सुख बढ़ता है, तो हमको लगता है कि मेरा जीवन सफल हुआ, है ना। और यदि हम कुछ नहीं करते हैं तो एक समय के बाद हमको असफलता लगने लगती है। इसलिए मैंने देखा है कि एक उम्र के बाद बुज़ुर्ग लोगों को ऐसा लगता है कि वो ज़िंदगी असफल हो गई, उनका जी जी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, वो कुछ कर नहीं पाए। कई बार शिकायत भी हो जाती है, उनको लगता है कि वो कर सकते थे लेकिन कर, करने नहीं दिया गया, ऐसा भी हो जाता है। मेरा ऐसा मानना है, ऐसा होता नहीं है। यदि आप कर सकते थे तो कर ही पाते। तो शिकायत तो केवल निराशा का लक्षण है।
यदि कोई केवल शिकायत करता है, इसका मतलब है कि वो निराश है। लेकिन जो व्यक्ति करना चाहता है वो कर ही सकता है। तो यदि हम अपने जीवन को सफल बनाना चाहते हैं, जो रियल सफलता है, घर बना लेना, पैसा कमा लेना, दाल रोटी का इंतज़ाम कर लेना, अपने बच्चों को पाल लेना, ये आंशिक रूप से सफलता तो हो सकती है, लेकिन जिस सफलता से हमें स्वयं में तृप्ति आती है, वो सफलता वही है जिसमें हम समाज के लिए कुछ कर पाते हैं, शिक्षा के लिए कुछ कर पाते हैं। हम जिन जिस शिक्षा संस्थाओं से शिक्षित होते हैं, हम उनके लिए कुछ कर पाते हैं। हमारे परिवार और समाज, हमारे परिवार को जो समाज ने दिया है उसको हम लौटा पाते हैं। यदि हम लौटा पाते हैं तो हमको ऐसा लगता है कि हमारा ज़िंदगी सफल हुआ। नहीं तो असफलता होती है, निराशा होती है, हताशा होती है और कई बार फ्रस्ट्रेशन पीड़ा बन जाती है, घुटन होने लगती है। और कई बार फिर लोग ऐसा ऐसे असफल लोग ये भी सोचने लगते हैं कि मेरी मृत्यु जल्दी आ जाए, मैं मर जाऊँ, अब मैं जीना नहीं चाहता हूँ, ऐसा हो जाता है, है ना। तो जीने की आशा भी टूट जाती है ऐसा। तो इसलिए यहाँ पर लिखा है कि संबंध और संपर्क का निर्वाह ही सामाजिकता है। अखंड समाज के अर्थ में ही सामाजिकता होती है। और सामाजिकता का और डिफाइन किया है कि सामाजिकता से आवश्यकता आवश्यकता होती है तो हम प्रयोग करते हैं, रिसर्च करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल होता है तो प्रोडक्शन करते हैं, उत्पादन करते हैं। यदि प्रयोग और उत्पादन होता है तो अर्थोपार्जन होता है। अर्थोपार्जन का जो भी हमारे मानव जाति के पास उत्पादन होता है उसका फिर उपयोग करते हैं, सदुपयोग करते हैं, उसको मानव जाति के लिए नियोजित करते हैं। इसी का नाम व्यवहारिकता है। व्यवहारिकता से ही मानवीयता आती है, मानवीयता से ही सामाजिकता आती है। तो अखंड समाज के अर्थ में सामाजिकता सार्थक होती है, ऐसा सिद्धांत है। फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि मानव का जो जीना है वो व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र, अंतर्राष्ट्र के रूप में होता है और उनके आयामों को भी मैंने स्पष्ट किया था। व्यक्ति के स्तर में कितना जीना है, परिवार के स्तर में कैसे जीना है, समाज के स्तर में कैसे जीना है, वो एक चार्ट के माध्यम से आपको स्पष्ट किया था। मैं एक बार वो चार्ट आपको दिखा देता हूँ। और फिर इसके बाद मैंने ये भी बताया था कि मानव का जीना जो है चार आयाम और पांच स्थितियों में होता है। चार आयाम का मतलब है आध्यात्मिक क्षेत्र जो अनुभव का क्षेत्र है, बौद्धिक क्षेत्र जो विचार का क्षेत्र है, सामाजिक क्षेत्र जो व्यवहार का क्षेत्र है, और प्राकृतिक क्षेत्र जो व्यवसाय और उत्पादन का क्षेत्र है। तो इन चारों आयाम में एक सूत्रता, सामरस्यता होने से ही मानव जो है वो समझ के जी पाता है। यदि इनमें समझ है और वो व्यवहार और व्यवसाय में उतर नहीं रही है तो भी मानव के जीने में गैप होगा। और यदि मान लो आपको उत्पादन आता है, व्यवहार नहीं आता है तो भी गैप होगा। तो इसलिए समझना और जीना दोनों साइमल्टेनियसली होता है। इनमें एक सूत्रता है, इनमें हारमोनी का होना बहुत ज़रूरी है। ये हारमोनी तभी आती है जब हम अनुभव, विचार, व्यवहार और व्यवसाय की, के एकत्व को, एकता को, इनकी सामरस्यता को, है ना, हम यदि समझ पाते हैं। क्योंकि यही जो है सभ्यता, संस्कृति, विधि, व्यवस्था है। अनुभव में विधि होती है, विचार में संस्कृति, व्यवहार में सभ्यता, और जो व्यवसाय है वही व्यवस्था के रूप में होती है, जिसको हम लोग अर्थव्यवस्था, राज्य व्यवस्था और धर्म व्यवस्था के रूप में पहचानते हैं। न्यायपूर्ण व्यवहार, नियमपूर्ण व्यवसाय, उत्पादन सफल और व्यवस्थात्मक है। फिर ये भी बताया कि परिवार में कितने संबंध हैं, समाज में कितने संबंध हैं, कुल मिला के सात संबंध हैं। इन सातों संबंध में जो संबोधन है, जैसे हम माता के रूप में, पिता के रूप में संबोधन करते हैं, पति पत्नी, पुत्र पुत्री, स्वामी सेवक, मित्र के रूप में हम संबोधन करते हैं। फिर हर संबंध का एक प्रयोजन है, जैसे पिता संरक्षण का काम, माता पोषण का काम, पति पत्नी में आपस में यतित्व सतित्व होता है, पुत्र पुत्री के साथ अनुराग होता है, स्वामी के साथ दायित्व होता है, स्वामी जो होता है वो दायित्व के साथ होता है, सेवक में कर्तव्य होता है। तो इस तरीके से इन सब की आवश्यकता रहती है। फिर मैंने मूल्यों की बात की थी और इसके बाद हम लोग यहाँ तक पहुँचे थे परसों। यदि नितिन प्रजापति जी सर, यदि कोई प्रश्न आए हों तो ज़रूर बताइएगा। बताइए। व्यापक का मतलब जो सब जगह है, फैला हुआ है। जैसे जो स्पेस है उसका सीमा तय नहीं होता है, कहाँ तक फैला हुआ है इसको हम सीमा में नहीं बांध सकते हैं। जबकि जो रचनाएँ होती हैं, जैसे हमारी पृथ्वी है वो सीमित है, है ना, जैसे सूर्य है वो एक सीमित है, हर इकाई हर यूनिट जो है उसकी सीमा होती है, लेकिन वो यूनिट के चारों ओर जो स्पेस है वो सब जगह होता है, वो सभी में फैला है, उसकी उसकी जो सीमा है वो मानव की कल्पना में नहीं आती। हालांकि हम लोग ऐसा कह रहे हैं कि अभी जितना भी स्पेस है तो उसके बारे में हम ऐसा कहते हैं कि वो जो स्पेस है वो बिग बैंग का विस्तार है, ऐसा हम लोग कहते हैं। लेकिन एक जगह जाके ग्रे एरिया है, जिसको हम लोग ग्रे मैटर या ग्रे एनर्जी कह रहे हैं। और ग्रे मैटर और ग्रे एनर्जी के बाद क्या है तो वो हमारी कल्पना में नहीं आता। और जितना हमारा नोन वर्ल्ड है, यदि हम इसको देखते हैं तो वो जो अननोन है, जिसको हम लोग ग्रे एनर्जी या ग्रे मैटर कह रहे हैं, उसकी तुलना में जितनी भी गैलेक्सीज को हम लोग पहचान पाए हैं, वो वैज्ञानिकों की कल्पना के अनुसार भी वो थोड़ा सा ही है, शायद चार पाँच परसेंट है। अभी 96 परसेंट या 90 परसेंट से जो अधिक है वो अननोन है। और फिर प्रश्न वो बना ही रहता है कि ये जो अननोन है इसके उसके उस पार क्या है। तो इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि ये जो व्यापक वस्तु है जिसको हम स्पेस कहते हैं, ये मानव की कल्पना में नहीं आता है। अब प्रश्न है कि इसको पहचानेंगे कैसे, है ना? स्पेस तो कोई क्रिया नहीं है। तो इसको ऐसे पहचानते हैं कि हर हर जो इकाई होती है, हर रचना होती है, वो नियम पूर्वक रचना होती है। तो नियम की व्यापकता के रूप में व्यापकता को पहचानते हैं, क्योंकि कोई भी रचना ऐसी नहीं है जो नियम विहीन हो, ऐसी कोई भी रचना नहीं होती। तो इसलिए नियम की व्यापकता पहचानने में आती। इसी अर्थ में ये व्यापक शब्द का उपयोग किया है। तो जैसे हमारी सारी जो गैलेक्सीज हैं ये स्पेस में ही हैं। स्पेस जो है व्यापक है और हर रचना, जितने भी ग्रह, गोल, नक्षत्र, तारामंडल हैं, ये सीमित हैं और सीमित है वो क्रियाशील हैं। तो क्रियाएँ अनंत हैं और जो व्यापक वस्तु है वो एक है, वो अनंत नहीं है, है ना? क्योंकि ये व्यापक वस्तु यानी स्पेस का भाग विभाग भी नहीं हो सकता है। और इकाइयाँ जैसे हमारी गैलेक्सी में जितने भी स्टार हैं वो अलग-अलग ही हैं। तो इस तरीके से क्रिया और क्रिया शून्यता को, प्रकृति और व्यापक वस्तु को हम लोग अध्ययन करते हैं, जिसको हम लोग स्पेस कह रहे हैं और प्लेनेटरी बॉडीज़ कह रहे हैं, उस रूप में हम लोग इसको पहचान सकते हैं। फिर जो प्लेनेटरी बॉडी है उसमें से एक बॉडी पृथ्वी है। पृथ्वी के मूल में क्या वस्तु है? तो सभी रचनाओं के, सभी यूनिट के मूल में परमाणु है। परमाणु के मूल में परमाणु अंश है। परमाणु अंश अपने आप में क्रिया है, परमाणु भी क्रिया है। और ये जो क्रियाशील परमाणु है इसके चारों ओर और इसके अंदर भी स्पेस है। स्पेस है इसीलिए क्रिया हो रही है ना। यदि स्पेस नहीं हो तो क्रिया का कल्पना नहीं की जा सकती है। तो इसलिए स्पेस और क्रिया का सहअस्तित्व, कोएग्जिस्टेंस है, इसको हम लोग अध्ययन कराते हैं। कभी अवसर लगेगा तो विस्तार से इसका अध्ययन कराएँगे। और कोई प्रश्न है सर?
जी। अच्छा, ये जो सात चक्रों की बात की है, शायद किसी व्यक्ति हमारे व्याख्यान में तो ये आया नहीं है, लेकिन मैं इसके बारे में मैंने पढ़ा है। तो ये जो सात चक्र हैं, जिनको मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि, आज्ञा और सहस्त्रार्थ, ऐसे सात चक्रों की बात की गई। तो ऐसा कहा जाता है कि ये एक संवेदी जगह होती है, मानव शरीर के अंदर जो है ऐसी जगह होती हैं जहाँ संवेदनाएँ जो है वो बहुत ज़्यादा होती। जैसे हम किसी के पेट में उंगली करते हैं तो उसको गुदगुदी होती है ना, और उसके पैर में करते हैं तो नहीं होती है, है ना। तो इससे पता लगता है कुछ संवेदी जगह होती हैं जहाँ पे एनर्जी के सेंटर्स होते हैं, जहाँ पे ऊर्जा जो है उस, उसका एक केंद्र बन जाता है। उसी को हम लोग ये सात चक्र के रूप में मानते हैं। इनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है, है ना। जैसे कोई कहे कि गुदगुदी जो होती है वो किसी कौन से अंग में होती है, तो वो अंग को नहीं पहचान सकते हैं, है ना। तो उसी तरीके से शरीर में जो चक्र हैं उनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है, लेकिन वो एनर्जी सेंटर के रूप में रहते हैं। तो वहाँ पर एक प्रकार से ऊर्जा जो है वो केंद्रीभूत रूप में रहती है। और जो शरीर का विकास होता है तो शरीर के विकास के लिए जो ऊर्जा है वो इन्हीं के माध्यम से प्रवाहित होती है पूरे शरीर में। तो जैसे मान लो आपको पढ़ाई में मन लगाना है ना, पढ़ाई में मन लगाना है तो आपको अपनी ऊर्जा लगाना पड़ती है ना। तो ये ऊर्जा आती कहाँ से? तो इन्हीं केंद्रों से आती है। जैसे आपको मन एकाग्र करना है तो मन एकाग्र करने के लिए ऊर्जा लगती, ताकत लगती है। तो वो ताकत कहाँ से आती? शरीर में। शरीर, क्योंकि शरीर की भी अपनी एक तैयारी होती। जैसे आपको अपने क्लासरूम में एक घंटे के लेक्चर के लिए अपनी कुर्सी पे बैठना है, तो इसके लिए भी आपके शरीर को तैयार करना पड़ता है। जैसे छोटे बच्चे को आप बिठा दें कुर्सी पे, वो नहीं बैठेगा, उसका शरीर चंचल रहता है। तो अभ्यास पूर्वक जो है हम इस एनर्जी को नियोजित करते हैं। तो जो लोग इनका अभ्यास करते हैं वो इन शरीर के जो अंदर ऊर्जा के या शक्ति के केंद्र होते हैं उनको नियोजित करते हैं और उसके माध्यम से वो चीज़ों को साधने का काम करते हैं, जिसको हम लोग साधना कहते हैं।
तो लेकिन ये जो चक्र हैं इनका संबंध समझदारी से नहीं है। ऐसा नहीं है कि ये ये एनर्जी के जो केंद्र होते हैं वो सभी के अंदर रहते हैं, सभी के अंदर रहते हैं। अधिकतम इसका उपयोग जो है इंद्रियों की सक्रियता के लिए है, शरीर के स्वास्थ्य के लिए है, है ना, शरीर को स्थिरता प्रदान करने के लिए है, जो ब्रेन की सक्रियता को बढ़ाने के लिए, इंद्रिय की क्रिया को बढ़ाने के लिए योगदान है। लेकिन इसका संबंध समझदारी से नहीं है। समझदारी जो है वो मानव में जीवन में होती है। आशा विचार इच्छा का जो क्षेत्र है वहाँ समझदारी होती है। और यदि समझदारी होती है तो भी शरीर तैयार होता है, नासमझी होती है तो भी उसका प्रभाव शरीर पे जाता है। जैसे जो भी साइकोसोमेटिक डिसीज़ होती है वो जीवन में डिसऑर्डर के कारण से होती है। यदि हमारे मन में, वृत्ति में, चित्त में तनाव होता है, पीड़ा होती है, दुख होता है, है ना, तो उसका प्रभाव शरीर के ऊपर पड़ता है। तो जो शरीर की जो ऊर्जा है उससे कुंठित हो जाती है। जैसे हमारा हमारा दिल यदि प्रसन्न होते हैं तो हमारा दिल जो है वो स्वस्थ रहता है, और यदि हम हमारे अंदर में तनाव होता है, निराशा होती है, हताशा होती है, असफलता का बोध होता है, तो हमारा दिल बैठ जाता है। इसका पता लगता है, इससे पता लगता है कि जो अं-, अंतर का जो जगत है और जो बाह्य रूप में जो शरीर है, इन दोनों का आपस में अंतर संबंध है। क्योंकि आपका विचार जो है शरीर से ही अभिव्यक्त होता है, आपका भाव भी जो है शरीर से ही अभिव्यक्त होता है, है ना। आप जो कुछ भी सोचते हैं उसकी अभिव्यक्ति भाषा से होती है, भाव से होती है, भंगिमा से होती है, मुद्रा से होती है, बॉडी लैंग्वेज से होती है, है ना। तो इसलिए शरीर की एक भूमिका है और शरीर और जीवन का सहअस्तित्व है। इसको हम लोग अध्ययन कराते हैं, कभी और होगा तो मुझे लगता है कि अभी इसका इतना उत्तर पर्याप्त है। यदि कभी और अवसर होगा तो इस पे विस्तार से बात करेंगे। आप मेरे से बात कर सकते हैं जिनका ये प्रश्न है। मेरा मोबाइल नंबर आप लिख लीजिएगा या सर से ले लीजिएगा, हीरेन सर से, या मेरा ईमेल एड्रेस ले लीजिए, फिर हम लोग और विस्तार से बात करेंगे इस मुद्दे पे। अभी यहाँ पर इतना ही पर्याप्त लगता है मुझे। जी, एक बार थोड़ा सा और स्पष्ट करिए ना, क्या है प्रश्न? यानी कोई सह अस्तित्व पे विश्वास नहीं करता है, हाँ, यानी तो आगे वाले का क्या मीनिंग हुआ, कुछ आप हिंदी में अनुवाद कर सकते हैं?
विश्वास नहीं करता। हाँ। अनिवार्य है। अनिवार्य है, ऐसा है। पहली बात है कि ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो सह अस्तित्व पे विश्वास नहीं करता, क्योंकि उसका जन्म ही सह अस्तित्व पूर्वक ही होता है। दूसरी बात है, संबंध विहीन मानव नहीं होता। जब वो जन्म होता है तो वो माँ के साथ संबंध को पहचानता ही है है ना। कोई भी मानव संतान ऐसी नहीं होती है जो जन्म के बाद माँ के संबंध को नकार दे, है ना, इमीडिएटली नकार दे। वो तो बाद में परिवार के वातावरण या समाज के वातावरण बस ऐसा होता है ना। तो इसलिए पहली बात तो ये समझना ज़रूरी है कि सह अस्तित्व एक अनिवार्य है और ये एक नियम है, ये नियति है। इसलिए सह अस्तित्व से, संबंध से रिक्त और मुक्त कोई इकाई नहीं है, कोई मानव संतान भी नहीं है, है ना। केवल होता क्या है, होता यह है कि एक समय के बाद संतान जो है वो किसी आसक्ति में पड़ जाती है, खाने पीने की या और प्रकार की जो ऐन्द्रिक आसक्तियाँ होती हैं या जो शरीर से संबंधित जो आसक्तियाँ होती हैं उसमें पड़ के वो संबंधों की उपेक्षा कर देता है। और जब वो उपेक्षा करता है तो संबंध में सह अस्तित्व का जो भाव होता है वो उपेक्षित हो जाता है। उपेक्षित होता है तो धीरे धीरे संबंध में उदासीनता आ जाती है, उपेक्ष पलायन आ जाता है, तटस्थता आ जाती है ना। तो ये जो संबंधों में तटस्थता है, उपेक्षा है, पलायन है, उदासीनता है, इसी को कह रहे हैं कि वो सह अस्तित्व से दूर हो जाता है। लेकिन ऐसा अरेंजमेंट है कि जैसे जैसे ये होता है वैसे वैसे दुख बढ़ता है, और जब वो दुखी होता है तब फिर से उसको संबंध याद आता है, और जब कोई याद दिला देता है कि देखो तुमने ऐसा किया था इसलिए तुम्हारे जीवन में ऐसा घटना हो रही है, तब फिर वो पुनः सह अस्तित्व में यानी फिर से संबंध को समझ के जीने के लिए प्रयास करता है। तो इसलिए जो ये कहा गया कि सह अस्तित्व पे किसी को विश्वास नहीं है, तो विश्वास तो होता ही, उसके बिना जीना होता ही नहीं है ना, क्योंकि अस्तित्व में सभी कुछ सह अस्तित्व में है, एक भी रचना ऐसी नहीं है जो सह अस्तित्व से मुक्त है। मानव भी सह अस्तित्व में, जैसे मानव का जीना हवा पानी मट्टी के सह अस्तित्व में है, पेड़ पौधों के सह अस्तित्व में, जीव जानवरों के सह अस्तित्व में। हमारे शरीर के अंदर जो भोजन पचने की क्रिया है ना, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के माध्यम से होती है। यदि पेट में माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं हो तो भोजन पचेगा नहीं, तो शरीर ही जिंदा नहीं रहेगा।
तो इससे पता लगता है इन सबके सहअस्तित्व में ही मानव का शरीर है और मानव के शरीर में सेल बनने की क्रिया निरंतर चल, चलती रहती है। और आप लोगों ने शायद अध्ययन किया होगा, हर सात साल में शरीर की पूरी सेल ट्रांसफॉर्म हो जाती, नई सेल आ जाती। यानी एक रूप में जैसे अभी जो आपका शरीर है, सात साल में इस, इसमें से एक भी प्राण कोशा नहीं रहेगी, नई प्राण कोशाएँ जो हैं उसको रिप्लेस कर देती है ना। तो इससे पता लगता है कि जो शरीर बनने की क्रिया है वो और शरीर को बनाए रखने की जो क्रिया है वो प्रकृति के सहअस्तित्व में ही होती है। इसी प्रकार से मानव का जो जीना है, जिसको हम कहते हैं जन्म से लेके मृत्यु तक मानव संबंध में ही रहता है। इस संबंध को हम परिवार में भी पहचानते हैं। तो ऐसा कोई व्यक्ति मिलता नहीं है। हम लोग ऐसा कहते हैं कि व्यक्तिवाद बढ़ गया है, लोग संबंध की उपेक्षा कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो संबंध को स्वीकारे रहते हैं। मैं आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ। एक व्यक्ति ने मुझसे कहा कि मुझे अकेले रहना अच्छा लगता है और जब मैं परिवार के बीच में रहता हूँ तो उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जब मैं अपने कमरे में अपनी किताब के साथ अकेले पढ़ता रहता हूँ तो मैं बहुत सुखी रहता हूँ। तो मैंने कहा कि आप कल्पना करिए आपका परिवार नहीं है और आपके पास कमरा है और किताब है, आप सुखी रहेंगे? तो उन्होंने कहा अरे ये तो मैंने सोचा ही नहीं था, ऐसा तो मैंने विचार नहीं किया। तो मैंने कहा आप अकेले रह के किताब पढ़ सकते हैं, इसमें भी बहुत सारे लोगों का योगदान है। आपके सर्वेंट का योगदान है, उसने कमरे को साफ़ सफाई किया है। आपकी पत्नी और माँ का योगदान है, उन्होंने आपका भोजन सुनिश्चित कर दिया है कि यानी पढ़ते पढ़ते जब आपको भूख लगेगी तो आपका भोजन आपकी टेबल पे उपलब्ध है, है ना। तो हमने कहा आपको पढ़ने के लिए बिजली और हवा की आवश्यकता है, समाज ने उसको सुनिश्चित किया है कि आपको बिजली और हवा मिलती रहे तभी आप एकांत में पढ़ पा रहे हैं। केवल आपका ध्यान नहीं है, ये जो आपको उपलब्ध हो रहा है इस पे आपका ध्यान नहीं है। जैसे ही आपको ध्यान आता है तो आपके अंदर सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड आता है, यानी संबंध की स्वीकृति आ जाती है और संबंध की स्वीकृति आते ही आप सुखी हो जाते हैं। तो आपका जो अभी सुख है, जिसको आप सोच रहे हैं अकेले में सुख है, उसमें भी बहुत सारे लोगों का योगदान है। तो इस तरीके से मुझे लगता है कि विचार करने से, ध्यान आकर्षण कराने से वो हो जाता है। उन्होंने कहा कि मैंने इस तरीके से कभी सोचा ही नहीं था, और जैसे ही उनको ये ध्यानाकर्षण कराया तो उन्होंने संबंध के महत्व को स्वीकारा और उनके लाइफ में बहुत सारा चेंज हुआ। वो मेरे प्रति वो ग्रेटिट्यूड से भी भरे हुए हैं। वो कहते हैं आपके उतना ध्यान कराने से मेरे मेरे जीवन में बहुत सारा परिवर्तन आया। तो ऐसा होता है। नेक्स्ट कोई क्वेश्चन? जी।
नहीं, वार तो कभी भी जस्टिफाइबल नहीं होता। वार को कोई भी जस्टिफाई नहीं करता। वो तो निर्विकल्पता है, जब हमारे पास कोई विकल्प नहीं तो मजबूरी में वार होता है। और जब हम उसको जस्टिफाई करते हैं तो हम ऐसा मानते हैं वार अनिवार्य है। तो वार अनिवार्य नहीं है, क्योंकि हर आदमी जीना चाहता है, आदमी मरना थोड़ी चाहता है। आप अपने से ही पूछिए, आप मरना चाहते हैं, मारना चाहते हैं, या जीना चाहते हैं, या दूसरों के जीने में सहयोग करना चाहते हैं? तो जो उत्तर आएगा वही मानव जाति का भी उत्तर है। तो मानव जाति जीना चाहती, मरना नहीं चाहती, ना मानव जाति हत्या करना चाहती। उससे बन नहीं रहा है, असफलता है, इसलिए वो युद्ध करती, ऐसा है। जैसे कोई आदमी दुर्घटना नहीं चाहता ना, दुर्घटना हो जाती है। यदि चलते चलते केयरलेस होते हैं, हम किसी से टकराते हैं, हम गिर पड़ते हैं, तो हम गिरना थोड़ी चाहते हैं कि हम गिरना, हम तो चलना चाहते हैं। तो हम ठीक से नहीं चल पा रहे हैं, केयरलेसली चले, उसके कारण से हम किसी ऑब्स्टिकल से टकरा गए और गिर गए। तो कोई कहे कि गिरना अनिवार्य है, गिरना अनिवार्य नहीं। गिरने को जस्टिफाई भी नहीं कर सकते कि नहीं हर आदमी गिरता ही है। गिरता क्यों है भाई? हर आदमी चलना चाहता है और वो निरंतर चलना चाहता है, गिरना नहीं चाहता। उसी तरीके से मानव जाति जीना चाहती। जी। किसके? पृथ्वी के नहीं होना, हाँ। नहीं, क्या पे, हाँ। तो पहली बात तो जो है, जिसको हम लोग अध्ययन कहते हैं, जिसको हम समझना कहते हैं, वो है का होता है, जो है उसका अध्ययन होता है। और जो जो है उसको कल्पना करना कि वो नहीं होता तो क्या होता है, ऐसा कल्पना करना जो है ये भ्रम है।
तो जैसे पृथ्वी है तो हम पृथ्वी का अध्ययन करते हैं, पृथ्वी है, चंद्रमा है, दूसरे प्लेनेट्स हैं, सूर्य है, गैलेक्सी है, तो हम इसका अध्ययन है। तो हमेशा अध्ययन है का होता है, नहीं है का कोई अध्ययन नहीं होता। फिर दूसरी जो बात है, जैसे हम कभी ऐसा सोचते हैं मैं यदि रहूँ या ना रहूँ इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। प्रकृति में जो मानव परंपरा है वो बनी रहती है, जीव परंपरा बनी रहती है, तो परंपरा के साथ ही हर रचनाएँ होती हैं। तो जैसे एक पृथ्वी नहीं है तो अनंत पृथ्वी तो रहती हैं ना। जैसे मान लीजिए एक पृथ्वी किसी कारण से, मान लो मानव ने बहुत सारे परमाणु बम फोड़ दिए और यहाँ एक डिसऑर्डर क्रिएट हो गया, तो चलिए मैं भी एक ऐसी कल्पना करता हूँ, है ना। क्या कल्पना करते हैं, अभी जो ध्रुव में आइस कैप है, यदि ये आइस कैप हटा दिए जाएं तो पृथ्वी का जो चुंबकीय संतुलन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो फील्ड है, वो फील्ड डिस्टर्ब हो जाए। तो मैग्नेटिक फील्ड यदि डिस्टर्ब होगी तो पूरी पृथ्वी जो है डस्ट का क्लाउड हो जाएगी, है ना, डस्ट का क्लाउड हो जाएगी। लेकिन पृथ्वी ख़त्म हो जाएगी ऐसा कभी नहीं होता, है ना। पृथ्वी तो बच बनी रहेगी लेकिन इस रूप में नहीं रहेगी। तो इसलिए अधिकतम प्रश्न ये हो सकता है कि अभी पृथ्वी जिस रूप में है, जिसमें आदमी भी है, जिसमें जीव संसार भी है, वनस्पति भी है, नदी पहाड़ भी हैं, यदि मान लीजिए किसी कारण से इसका चुंबकीय संतुलन बिगड़ गया तो ये क्या हो जाएगी, डस्ट के क्लाउड के रूप में बदल जाएगी और फिर वो धीरे धीरे संगठित होगी, फिर से संगठित होगी, फिर उसमें पिंड बनेगा, फिर उसमें पानी आएगा, फिर नदी पहाड़ होंगे, है ना, फिर इसके बाद धीरे धीरे वनस्पति आएंगी, जीव संसार आएगा, क्योंकि विकासक्रम विकास की नित्यता बनी रहती है। तो जो कुछ है उसको अध्ययन करना पड़ता है, उसको मानना पड़ता है, स्वीकारना पड़ता है। पहले तो कोई भी चीज़ का अध्ययन तभी होता है जब हम ये माने कि वो है। नहीं है का कोई अध्ययन नहीं होता। कोई कहे नहीं है, पृथ्वी नहीं है और हम इसका अध्ययन करें तो नहीं हो सकता। पृथ्वी है इसका अध्ययन हो सकता, मानव है इसका अध्ययन हो सकता, सोलर सिस्टम है तो इसका अध्ययन, गैलेक्सी है तो अध्ययन हो सकता। हम कहें कि आकाशगंगा नहीं होती तो क्या होता है, ये भ्रमित प्रश्न है, काल्पनिक प्रश्न है, इनका कोई उत्तर नहीं होता है। जी जी। हम्म।
हाँ बात बिल्कुल सही है। देखिए क्या हो रहा है, जैसे परिवार होता है ना, परिवार में भी महिलाएँ होती हैं, लेकिन हम उनको लड़की नहीं कहते या उसको महिला नहीं बोलते हैं। हम उसको कहते हैं ये हमारी बहन है, ये हमारी बुआ है, ये हमारी माँ है, ये चाची है है ना। तो जब हम रिलेशनशिप के रूप में पहचानते हैं तो हमको अपनी माँ लड़की या महिला नहीं दिखती है, हमको हमारी बहन जो है वो महिला या कोई लड़की नहीं दिखती है ना। हम उसको रिलेशनशिप में पहचानते हैं और हर रिलेशनशिप में एक निश्चित मर्यादा होती है, वो बनी रहती है। यदि हम स, आप रास्ते चलते भी किसी को यदि बहन बोलते हैं या कोई आपको भाई बोलता है ना, कोई लेडी आपको, कोई लड़की आपको भाई कहती है, तुरंत आपका दृष्टिकोण बदल जाता है उसके प्रति। तो ये जो घटनाएँ हो रही हैं, जैसे अभी घटना हुई, तमाम जगह हम लोग पढ़ते ही रहते हैं, बहुत सारी घटनाएँ, उसका मूल कारण है कि समाज में संबंध विहीनता आ रही है। लोग इस स्त्री को रिलेशनशिप में नहीं देख के वस्तु के रूप में देख रहे हैं। हम जब केवल उसके शरीर को देखते हैं तो वो लड़की है, लेकिन उसी लड़की को जब हम बहन के रूप में देख रहे हैं तो वो शरीर से कुछ अधिक है। जैसे आपकी माँ आपके शरीर से अधिक है, उसके अपने शरीर से अधिक है, आपकी बहन उसका जो शरीर है, बॉडी है, उससे कुछ अधिक है। ये जो कुछ अधिक है वही संबंध का पहचान है। क्या अधिक है? तो संबंध में ममता होता है, प्रेम होता है, विश्वास होता है, सम्मान होता है, ये सब प्रेम में होता है, जो शरीर से अधिक क्रिया है। शरीर का क्रिया तो जो है इंद्रियों का क्रिया है, शरीर का क्रिया जो है वो भौतिक रासायनिक क्रिया है, लेकिन ये जो भाव का क्रिया है, जो संबंध का क्रिया है, ये उससे ज़्यादा है। तो ये जो कारण है उसका मूल कारण यही है कि हम लोगों में कहीं ना कहीं संबंधों के प्रति उदासीनता आ गई, उपेक्षा आ गई है। नहीं तो पहले क्या होता था कि गांव की सभी, जो गांव में हम लोग ऐसा देखते थे कि सभी परिवार में आपस में जो लड़के लड़कियां होते थे उनको कोई ना कोई संबोधन से ही बुलाते। वो पड़ोस में दादाजी, काका जी, ताऊ जी, मामा जी, भैया जी, इसी तरीके संबोधन। और बहनों में तो उनको बहन बोलते थे या माता जी बोलते थे, चाची, काकी, इस तरीके से संबोधन में बोलते थे। तो जब हम हमारा संबोधन ठीक होता है, संबोधन कब ठीक होता है? जब एक स्तर पे संबंध का पहचान रहता है। ये बात ठीक है कि हम पड़ोस की आ, महिला को हम काकी या चाची बोलते हैं तो अपनी माँ के जैसा भाव तो नहीं रहता है, लेकिन वो किसी की तो माँ रहती है, स्वीकृति रहती है। और जब ये स्वीकृति संबंध के रूप में रहती है तो नियंत्रण रहता है, नहीं तो नियंत्रण नहीं रहता है।
तो मुझे लगता है कि मूल जो इसके मूल में यानी जड़ में जाके यदि इस रोग की जड़ में जाके देखते हैं तो संबंध विहीनता ही इसका कारण है। तो जब संबंध नहीं होता है तो केवल शरीर के लिए जीते हैं। जैसे आप होटल में खाना खाते हैं और अपने घर में अपनी माँ के साथ खाना खाते हैं। होटल में खाना खाते हैं तो केवल स्वाद ही उसमें प्रमुख रहता है, लेकिन जब आप माँ के साथ खाना खाते हैं तो स्वाद के साथ ममता भी रहती है, स्नेह भी रहता है। तो ये जो ममता और स्नेह रहता है ना भोजन के साथ में, ये महत्वपूर्ण चीज़ है, यही सुख देता है। होटल में केवल स्वाद हो सकता है, तो आपको कोई भी होटल अच्छा लगता है तो इसलिए अच्छा लगता है कि उसके खाने में स्वाद है या उसके बैठने का जो जगह है उस वो आकर्षक है, है ना, यानी उसका जो फिजिकल अपीयरेंस है वो महत्वपूर्ण है, उसका स्वाद महत्वपूर्ण है। लेकिन कोई भी होटल इसलिए याद नहीं किया जाता है कि उसमें ममता है, वहाँ जो काम करते हैं वो प्रेम से, ममता से, स्नेह से कराते हैं ना। वो तो लाभ के लिए आपके साथ एक व्यवहार करते हैं। जैसे कोई होटल का मालिक मालिक शिष्ट है तो वो संबंध के कारण शिष्टता नहीं है, आप उसके कस्टमर हैं इसलिए शिष्टता है ना, ऐसा रहता है। तो रिलेशनशिप में को समझने से ये सारी समस्याएँ ठीक हो जाती। और कोई प्रश्न? हेलो जी। ममता का मतलब होता है केयरिंग और पोषण करना, ये दो चीज़ों को मिला दें। ममता को अंग्रेजी में केयरिंग कहते हैं ना, तो मूल रूप से उसमें क्रिया क्या है? पोषण का क्रिया है। पोषण का क्रिया का मतलब जैसे माँ बच्चे को जन्म देती है तो उसके स्तन में दूध आ जाता है ना, तो ये एक नैसर्गिक अरेंजमेंट है कि उसमें पोषण का क्रिया रहता है, इसीलिए माँ पोषण के अर्थ में पहचानी जाती है। अब प्रश्न है कि परिवार में पोषण क्या केवल आहार के रूप में होता है? तो उत्तर है नहीं। फिर माँ बच्चे को भाषा भी सिखाती है, बोलना सिखाती है, फिर वो अपने परिवार के बुजुर्गों का सम्मान सिखाती है, ये तुम्हारे काका हैं, चाचा हैं, ताऊ हैं, बुआ हैं, इनके पैर पड़ो, इनके साथ अच्छी भाषा में बोलो, है ना। तो संस्कार का पोषण भी करती है, भाषा का पोषण भी करती है ना, और आहार का पोषण भी करती है। इसको कहते हैं ममता। ये जो है इस भाव को ममता कहते हैं। ये परिवार के दूसरे लोग भी करते हैं।
पिता में भी ममता होती है, लेकिन पिता में प्रधान रूप से ममता नहीं रहती, माँ में प्रधान रूप से ममता रहती। अब आता है संरक्षण। जो संरक्षण का भाव है वो पिता में रहता है, जिसको अपन वात्सल्य कहते हैं ना। आपने ममता, वात्सल्य और प्रेम ये तीन चीज़ों को पूछा है ना। तो वात्सल्य का मतलब होता है कि हम बच्चे को ऐसा तैयार करें ताकि वो जी सके, है ना। कैसे जी सके, उसमें स्वयं में विश्वास आ जाए, श्रेष्ठता का सम्मान करना आ जाए, उसके अंदर जो भी शिक्षा दीक्षा है उसके अनुसार उसका व्यक्तित्व हो। अभी क्या हो रहा है कि पढ़े लिखे लोग रहते हैं, व्यक्तित्व तो विहीन रहते हैं, तो उसके कारण से प्रतिभा और व्यक्तित्व में असंतुलन हो जाता है। तो लोग कहते हैं पढ़े लिखे गमार हैं, ऐसा बोलते हैं। पढ़े लिखे तो हैं, डिग्री हैं बहुत सारी हैं, लेकिन गमार हैं, जीना नहीं आता, समझ नहीं है, बेवकूफ़ हैं, ऐसा भी बोलते हैं। तो पेरेंट्स ये नहीं चाहते, पेरेंट्स ये चाहते हैं प्रतिभा और व्यक्तित्व में संतुलन हो और व्यवहार में सामाजिक हो, क्योंकि यदि वो व्यवहार में सामाजिक नहीं होगा तो उसका कहीं ना कहीं झगड़ा होता रहेगा, लड़ाई झगड़ा होगा, कोर्ट कचहरी होगी, ऐसे में संरक्षण कैसे होगा। और व्यवसाय में स्वावलंबी हो। तो ये जो छह चीज़ें हैं, यदि ये छह चीज़ें हर परिवार अपने संतान में विकसित करता है, इसी का नाम संरक्षण है। अब ये जो संरक्षण है ये मूल रूप से पिता में रहता है, जिसको अपन कर्तव्य दायित्व कह रहे हैं। तो पिता में ये भाव रहता है। लेकिन पिता का मतलब क्या है? पिता का मतलब है जो बड़ा भाई है वो भी इसको करता है, जो चाचा है वो भी करता है, जो बाकी जो पिता के बराबरी के संबंध वाले जितने लोग हैं वो सब पिता भाव में संरक्षण में सहायक होते हैं। और इसीलिए गुरु भी यही काम करता है। और इसीलिए गुरु को कहते हैं कि उसमें गुरु के अलावा पिता भी होता है, है ना। हर गुरु जो है वो पिता रहता है, इसीलिए गुरु का महत्व ज़्यादा है। पिता में गुरु ना हो, लेकिन गुरु में पिता का होना अनिवार्य है। तो इसलिए हर गुरु भी ये चाहता है, यानी गुरु केवल इतना ही नहीं करता है कि आपके प्रश्नों का उत्तर दे, आपकी जिज्ञासा को समाप्त करे, है ना। वो आपके अंदर ये छहों सद्गुणों का विकास भी चाहता है, तभी उसको अपन गुरु कहते हैं। तो जब गुरु के रूप में जब कोई काम करता है तो वो क्या करता है कि बच्चे में जो समझ नहीं है उसको समझ उपलब्ध कराता है, है ना। ये दया का काम है। और यदि उसके पास जीने की समझ नहीं है, जिसको कहें कि उसके पास वस्तु नहीं है, वस्तु क्या है, यानी समझ के रूप में ही वस्तु रहती है।
और इसके बाद उसमें वस्तु है, समझ है, लेकिन उसको समझ का उपयोग करना नहीं आता, यानी पात्रता नहीं आई है। जैसे कई लोग जो है पढ़ लिख जाते हैं लेकिन उनको जीना नहीं आता, तो इसको कहते हैं कि ये दया हुई। और जब पात्रता विकसित करते हैं तो उसको कृपा कहते हैं। तो जो हमसे जागृत व्यक्ति है वही कृपा करता है। मतलब जैसे कोई आदमी उत्पादन कर रहा होता है तभी वो उत्पादन करना सिखा सकता है। कोई संबंधों में जी रहा होता है तब वो संबंध में जीना सिखा पाता है, है ना। यदि कोई व्यक्ति समझा हुआ होता है तभी समझा सकता है, यदि ना समझ आदमी तो समझा नहीं सकता है। तो ये जो व्यक्ति समझा सकता है, आपको जीना सिखा सकता है, आपको उत्पादन करना सिखा सकता है, संबंध में जीना सिखा, इसी का नाम है दया, कृपा और करुणा। दया, कृपा, करुणा संयुक्त रूप से मिला के उसको प्रेम कहते हैं। यदि ये तीनों कोई काम करता है, जैसे गुरु तीनों काम करता है, उसमें दया भी है, कृपा भी है और करुणा भी है। ये कई कई पिताओं में भी होती है, है ना। यदि पिता को किसी और गुरु की आवश्यकता नहीं है, किसी परिवार में पिता ही गुरु है, तो ये तीनों काम वही कर लेता है, है ना। तो ममता, वात्सल्य और प्रेम में तीनों में मैंने अंतर बताया। प्रेम और प्रेम जो है वो सभी संबंधों में रहता है। जैसे माँ में ममता के साथ प्रेम भी रहता है। प्रेम को अपनत्व की पराकाष्ठा भी कहते हैं, यानी जब अपनत्व जो है वो पूरी मानव जाति के साथ हो जाता है तो उसको प्रेम कहते हैं। और जब अपनत्व किसी एक संबंध तक रहता है तब तब भी उसको प्रेम कहते हैं, क्योंकि अभी हमने उसको संबंध की सीमा तक देखा है। तो इसलिए हर संबंध में प्रेम तो रहता ही है। तो जैसे किसी में विश्वास हो प्रेम नहीं हो, ऐसा नहीं होता। किसी में सम्मान हो प्रेम हो, ऐसा नहीं। तो प्रेम तो सभी संबंधों में रहता है, लेकिन गुरु के भाव में प्रेम प्रधान रूप से रहता है ना, क्योंकि गुरु शिष्य के अंदर उसकी योग्यता, क्षमता और पात्रता तीनों का विकास करता है, है ना। और ये गुरु के रूप में वो शिष्य अकेले का नहीं करता, पूरे समाज का भी करता है। समाज की योग्यता, क्षमता और पात्रता का विकास करता है। इसी इसी का नाम जो है प्रेम है। तो ये तीनों में अंतर है। जरूर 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 सिखाएँ। आपका कॉलेज हमको जब भी आमंत्रित करेगा हम आएँगे।